Check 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 check, जोर से बोलो। Check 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 check. Hi guys, आवाज आ रही है तुमको? इसको थोड़ा नीचे कर सकते हैं? Check check. Shri, इसको थोड़ा कर देना ना प्लीज, सेट कर देना। आवाज सेट है यहाँ पे पक्का? गर्मी है, एसी चला दे श्री। हाँ आया।
सर बुला रहे हैं।
Check check, guys all set? Audio clear है यहां? नींद खुली? मुश्किल हुई नींद खुलने में? सोचो पहले दिन ये हाल है। रुक जाओ, शुरू करते हैं क्लास, पांच मिनट में शुरू करेंगे। किस? हाँ, चेक चेक। मेरे को राजेश सर, मेरे को ऑनलाइन what, मेरा फोन कहाँ है? श्री दो, मैं करता हूँ उसको, दो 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 मैं करता हूँ उसको, छोड़ो। आप एक बार मेरा फोन दो ना मेरे को, उसको छोड़ो। यूट्यूब पे शुरू हो गया? हाँ जी, नहीं अभी तो डिस्कस नहीं हुआ है, मैं देख लूंगा, आज तो नहीं, मैं बात कर लूंगा, don't worry. ये सॉर्टेड है, ये ठीक है, थोड़ा सा दिक्कत है, चलेगा अभी के लिए चलेगा। बस मेरा फोन दे दो यार प्लीज। हाँ सर,
ये याद रखना स्टार्टिंग में वो अभी उनको भी टैक्स का वो बोले एस्टिमेशन नहीं होगा तो don't worry, हमको डेमो चलने वाला है, और प्रॉपरली सब कुछ हो जाएगा, पूरी इंस्ट्रक्शन प्रॉपरली आएगी।
Yes sir. Online online go live हुआ है गाइस, थोड़ा सा आप लोग रुक जाइए, सब सॉर्ट हो जाएगा। ऑनलाइन वाले बच्चों ओके। दादा राजेश सर ये नहीं रीड कर रहे हैं, उसको डीएक्टिवेट करके एक्टिवेट करो। ऑनलाइन वाले बच्चों एक बार फटाफट कंफर्म कर दो, ऑडियो वीडियो क्लियर है क्या? यहां यस सर बोल रहे हो तुम लोग, शर्म आती है? शर्म आती है? हाँ सर, देखो शर्माते शर्माते बोल रहे हैं। चेक, उसको थोड़ा और छोट छोटा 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 करो। चलो आज के लिए सह लेंगे थोड़ा,
आप लोग भी बोलेंगे ना गुड मॉर्निंग, मतलब वो तो मतलब पहले बताओ मुझे।
मैं बताने, हाँ अभी मैं शुरू करने वाला हूँ, हाँ अभी मैं शुरू करूँगा तो मैं बोलूँगा वो, वो चीज़, हाँ जी दोस्तों, तो मैं बोलूँगा चलिए शुरू करते हैं, तब आप शुरू कर देना, ठीक।
हाँ, मैं रिकॉर्ड
ऑल राइट गाइस, श्री आवाज़ क्लियर है हर जगह? क्या नहीं चल रहा है? सॉर्टेड है ऑनलाइन तो। राजा सॉफ्टवेयर में आज नहीं होगा लेक्चर, आज यूट्यूब पे ही होगा, तो प्लीज आप लोग यूट्यूब में जो देख रहे हैं, आप लोगों को लेक्चर दिख रहा है, आज सॉफ्टवेयर के जगह आप यूट्यूब पे ही सारे लोग लेक्चर देखिए। अगले चार से पांच दिन अपना लेक्चर बेयर मिनिमम यूट्यूब पे होने वाला है, तो प्लीज यूट्यूब पे आ जाइए और अभी फोकस कीजिए यूट्यूब पे। मयंक भाई, मयंक भाई सर सॉफ्टवेयर नहीं चल रहा है, अठारह सौ बार भेजा उसने भाई, कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट कर रहा है, control we control V. Sir आवाज में बीप जैसी साउंड आ रही है, बीप जैसी साउंड आ रही है, कान बंद कर ले। जब ऐसी आवाज आए तो कान बंद कर देना, ठीक है। चलो एनीवे गाइस शुरू करें। मेरे को साउंड थोड़ी कम लग रही है श्री, इनको नींद आ जाएगी। श्री दादा थोड़ा बढ़ा दो ना। Check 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 check, बड़ा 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 बड़ा, ओके परफेक्ट, ऑल क्लियर। ऐसा ऐसे क्या, ऐसा लेट जाओ ना पूरा, ऐसे बैठने की क्या जरूरत है। चलो गाइस तो फिर शुरू करते हैं आज की क्लास। मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना। ऑल राइट, हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है। I hope you are all doing really really well. Welcome to C A foundation. अरे भाई आ जाओ उस सदमे से बाहर, हो गया। Welcome to C A intermediate. जितने भी बच्चे फेस टू फेस बैठे हैं और जितने भी बच्चे ऑनलाइन बैठे हैं, सबको मेरा और we smart के तरफ से तहे दिल से आप लोगों का स्वागत है। अब हम बुलाते हैं स्टेज पे the one and only Vishal sir and the V Smart team. Sir please आ जाइए। Thank you guys, thank you. चालू है सर माइक? हाँ, यस सर।
यस दोस्तों, good morning to all of you. क्या बात है, आपका डी टी का लेक्चर अच्छा हुआ शायद, सबके चेहरे ऐसे खिलते खिलते दिख रहे हैं। हाँ ओके, तो चलिए ऐसे जैसा, जैसा आपका डी टी का लेक्चर हुआ है वैसे ही अब law का लेक्चर होने वाला है। और यस, सुबह सुबह तो आज आपका चेहरा बड़ा फ्रेश लग रहा था, सबका अच्छा लग रहा था। ऐसा कंटिन्यू रहेगा, प्रॉमिस करो। So thank you so much. And first of all, अभी कुछ नए स्टूडेंट्स भी, नए चेहरे भी मैं देख रहा हूँ। Congratulation to all of you, आपने C A foundation exam clear किया, एज वेल एज बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ डायरेक्ट एंट्री से भी आए और बहुत अच्छा स्कोर करके आए, तो सबको मेनी मेनी कॉन्ग्रेचुलेशन। और यस, uh, हमारा जो है यहाँ पे आज पहला दिन है और पहला दिन में आप भी बहुत एक्साइटेड हो गए और हम भी बहुत एक्साइटेड है। ओके, तो दोनों मिलके बहुत अच्छा रिजल्ट लाएंगे और एक पॉजिटिव रिजल्ट जो हमारा होगा। ओके, तो सबको पास होना है ना इस बार? यस, पूरे जोश से, पूरे प्रॉमिस के साथ कहो। हाँ, ये बात हुई ना। तो यहाँ पे चलिए, आपका अभी law का लेक्चर होगा और उसके बाद में अकाउंट का जय सर का लेक्चर होगा। तो आज साढ़े पाँच बजे तक आप फ्री हो जाओगे। क्या करने वाले हो आज? हाँ, फाइव थर्टी के बाद पढ़ाई नालायक, क्या ऐसी एज जाएगी तुम्हारी, हाँ पढ़ाई करने में।
जो भाई
तो यहाँ ओके, आज सिलेक्ट कर लेना क्या है किसको, मतलब रूम बोल रहा हूँ मैं। ओके, रूम सिलेक्ट कर लेना। ओके, यहाँ तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे आ, मैं आपको यही कहूँगा, पहला दिन है, पहले दस पंद्रह दिन बहुत सारे, मैं जैसे मॉर्निंग में भी कहा, अभी भी आपको कह रहा हूँ कि बहुत सारी चीज़ें ऐसे सामने आएगी, बहुत सारी चीज़ें आपको ओके चैलेंज आपके सामने आएगी और आपको बहुत पॉजिटिव वे में फेस करना है। पहली बार घर से बाहर निकले हो, ऐसा कुछ है? ऐसा है ना, तो पहली बार घर से बाहर निकले हो, लेकिन डेफिनेटली ओके अगर आप इसको पॉजिटिव वे में हैंडल करोगे तो बहुत सारी चीज़ें सॉर्ट आउट भी हो जाएगी। हाँ, और मैं यही कहना चाहूँगा कि दोस्तों आ, जो ऑनलाइन स्टूडेंट कनेक्टेड है, पांच यहाँ पे हमारे लगभग पाँच से दस लेक्चर डेमो लेक्चर्स है यूट्यूब पे रहेंगे। ओके, तो आपके जो, हाँ विनोद सर भी आए, डॉन, हाँ सही है सही है don.
Don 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 don
okay, तो
sir दिन है सर आपका।
यहाँ तो यहाँ डॉन आ गया तो मेरे को भी डर है। <laughs> तो दोस्तों यस, मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि पाँच से दस दिन डेमो लेक्चर से रिलैक्स वे में आप जो है यहाँ पे यूट्यूब पे लेक्चर देखो, नोट सारे हम डिस्पैच कर रहे हैं, सब चीज़ आपकी टाइमली हो जाएगी। इसमें मैं आपको ये कहूँगा कि ज़्यादा वरी होने की ज़रूरत नहीं है, हम पूरा प्रॉपरली मैनेज करेंगे। ओके, पिछले तीन चार दिन में बहुत ज़्यादा फ्लो था बेटा और हमारी बैंडविड्थ भी कम पड़ गई थी अकॉर्डिंगली, लेकिन मैं आपको एश्योर करता हूँ कि आपके सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, so thank you so much. Now I over to yes Vinod Reddy sir.
Good morning, friends, and big, big congratulations to all of you for passing C A Foundation. And uh, as everyone knows, अभी आपको शुभम सर वगैरह और डिटेल में बताएंगे, but C A Foundation was just entry level, बराबर है ना? रियल गेम तो आज से स्टार्ट हो रहा है और आज बहुत अच्छा दिन भी है, है ना, जहाँ से आपकी शुरुआत होने जा रही है।
हेलो
ठीक है, तो all the best guys and consistency रखो डे वन से ही, आज से ही मेहनत चालू करो बस, है ना?
sir, एक
बिल्कुल भी मतलब एक दिन भी वेस्ट मत करो, every day matters my friends. ठीक है, ये छः महीने का, साढ़े पाँच से छः महीने का क्लास एंड उसके बाद में दो ढाई तीन महीने का जो भी प्रिपरेशन है, ये तुम्हारी ज़िंदगी बना देगा लिटरली, राइट, लिटरली ज़िंदगी। Yes, thank you so much all of you. Yes.
Every day's matter पर मैं आपको ये बताऊँ, हम दोनों फ्रेंड्स हैं और हमने साथ में फाउंडेशन इंटर फाइनल किया है। आ, अपनी बात मत बताना। <laughs> सो now यहाँ हमारे साथ बेबी सर भी है, तो मैं यस बेबी सर को बोल रहा हूँ।
हाँ, तो मॉर्निंग में हम लोग बात कर चुके हैं जिन लोगों ने आज डी टी अटेंड किया था।
बाकी जो लोग, बहुत सारे लोग ऐसे रहते हैं जो डेमो देखते हैं, दो तीन दिन देखेंगे, जज करेंगे कौन सा प्रोफेसर क्या पढ़ा रहा है करके, ठीक है। तो फटाफट डिसाइड करो। और डी टी जैसा ऐसा सब्जेक्ट है, अगर आज आपने डेमो नहीं देखा है और आज आप कल आने वाले हो तो आप एक काम करेंगे, आज जो पढ़ाया गया है यूट्यूब पे पढ़ा है उसको रिवाइज करके और कल आइए। और डी टी में मैं आपको ये इंश्योर करना चाहता हूँ, आपको बहुत अच्छा कंटेंट मिलेगा, इन डिटेल कंटेंट मिलने वाला है। और जिसके बेसिस पे, क्योंकि टैक्सेशन का सर पेपर ऐसा है जिसमें अगर टैक्सेशन में अच्छे मार्क्स आते हैं तो फर्स्ट ग्रुप क्लियर है, राइट?
हाँ।
यस। और <laughs>
<laughs> नहीं, मैं एज अ टीम तो यही बोलूंगा कि आपको सारे सब्जेक्ट में above eighty लेना है, above eighty लेना है।
मतलब सारे, हाँ, but taxation is a paper and sir इनके लिए टारगेट होना चाहिए। इस बार ऑल इंडिया रैंक बना है, उसको छियानवे था टैक्स में, तो उस रिकॉर्ड को चौरानवे था, तो उस रिकॉर्ड को ब्रेक करना है, ऐसा कुछ आप लोगों को करना है।
हाँ हाँ,
सो, बाकी आप पढ़े और मेहनत करें और अपने आप को मोटिवेट हर रोज रखें। हर दिन आपके लिए नया दिन है और उसको अच्छे से मोटिवेट करके और पढ़ाई करते रहे। Thank you.
thank you, thank you Bibi sir. Yes, तो हमारे साथ आ, आ, यहाँ पे सी ए रवि टावरी सर है जो ऑडिट पढ़ाते हैं सेकंड ग्रुप में। और yes, I am over to Ravi Ravi sir.
हम लोग सुबह मिले थे दोस्तों, और आज का दिन बहुत स्पेशल रहेगा, लंबे समय तक याद रहता है, बहुत सारे नए चेहरे देखने को मिलते हैं, ठीक है। <laughs> बाकी मैं देख रहा था कि कुछ चेहरे बहुत ही खुश है, बहुत ज्यादा हैप्पी फीलिंग में है, कुछ थोड़े टेंस्ड है एकदम, करेक्ट, बहुत ही टेंस्ड। पहला दिन, पहले दिन से सर जो बोल रहे एक एक वर्ड में रट लूंगा, यहीं पे रट लूंगा। मैं सिर्फ यही बोलना चाहता हूं कि आपकी जर्नी अच्छी खासी है, साढ़े पांच महीने लंबा समय होता है, उसके बाद में दो ती, तीन महीने का आपका प्रिपरेशन समय है। एक और गुरु मंत्र दूंगा मैं, enjoy the process, very important. सुबह उठ रहे हो, थोड़ी नींद कम हुई हो, एंजॉय the process. बहुत सारे बच्चे हैं, थोड़ा सा मन में डर लगता है, थोड़ा सा तो लगता है ना, मेरा कैसे, ठीक है, एंजॉय the process. कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, सर का सवाल खत्म होने से पहले सर मैं आंसर दूं, अरे भाई, ठीक है, तो थोड़ा सा सहम जाते हैं। Enjoy this process also. आप डे एंड पे बहुत थक सकते हो एकदम, बोले अब रेंगते रेंगते बेड तक पहुंच रहा हूं। Enjoy the process, back of the mind just keep saying this कि मुझे प्रोसेस एंजॉय करना है। नहीं तो कभी कभी क्या होता है, रिजल्ट आता है, सर ये कैसे पास हो गया, ये कैसे ही हो सकता है, बोले वो मुस्कुरा रहा था। और जब मैं एंजॉय the process बोलूं, एंजॉय स्टडीज, हाँ <laughs> enjoy studies, enjoy the knowledge, enjoy questions, complications. जितना आप इस जर्नी को एंजॉय करेंगे, आपकी प्रोडक्टिविटी दो गुना रहेगी, आपका स्मार्टनेस जबरदस्त रहेगा, तो उसको एंजॉय करते जाइए। और डेफिनेटली सभी फैकल्टीज के अपने अपने फ्लेवर है, तो आपको बहुत मजा आने वाला है, ठीक है।
दोस्तों, मैं यहाँ पे यस अकाउंट्स के लिए अभी जय सर को मिस कर रहा हूँ जो आपको अभी क्लास के एंड में आने वाले हैं, और एफ एम के लिए प्रशांत साडा सर और अमित ताटेकर को भी आज मिस कर रहा हूँ, लेकिन वो भी जल्द आपसे मिलेंगे। सो, दोस्तों, यहाँ पे आज का दिन कुछ स्पेशल दिन है और आज हमारे डॉन Vinod Reddy sir का हैप्पी बर्थडे है, तो मैं सभी चाहूंगा यहाँ पे, सो यहाँ पे wish you many many happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Don sir, happy birthday to you. Check check.
Thank you so much. और मैं अभी लास्ट एक मिनट विनोद सर को देना चाहूंगा कि सर आपका बर्थडे है तो कुछ स्पेशल हो जाए। <laughs>
यस, पार्टी तो ज़रूर होगी, ट्वेंटी थर्ड में से स्टार्ट होगा। एंड एंड एक्चुअली मतलब मेरे मतलब बहुत मिक्स फीलिंग है, क्योंकि जब से मैं पढ़ाना चालू किया, जब से मैं ca inter को पढ़ाता हूँ, तब से ऑलमोस्ट फर्स्ट डे जो भी होता है, फर्स्ट डे का पहला लेक्चर मेरा हुआ करता था। तो आज एक्चुअली मेरे लाइफ में फर्स्ट ऐसा डे है कि इंटर क्या मतलब जो पुणे में फर्स्ट डे है और मैं क्लास नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि कॉस्टिंग अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली जो भी कुछ है <laughs> सेकंड ग्रुप में शिफ्टेड है। And but I hope to see you all on twenty third May and बहुत अच्छे से हम लोग सेकंड ग्रुप में तैयारी करेंगे, ठीक है। एंड uh, मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ, I am able to see lot of excitement, at the same time some curiosity, कुछ एंग्जाइटी रह सकती है आपको। डे नंबर वन है, तो मैं सिर्फ इतना बताऊं कि आप एक फाइव टेन डेज बस जज मत करो। कुछ कुछ लोगों को अभी बीमार हो जाती है, कुछ कुछ लोगों को अभी से होम सिकनेस हो जाता है, मम्मी की याद आ रही है, पापा की याद आ रही है, किसी की याद आ रही है, है कि नहीं, कुछ हो रहा है। तो एक पाँच दस दिन, क्योंकि अगर आप कुछ दिनों पहले यहाँ पे आते तो जो लास्ट बैच के बच्चे थे छः महीने पहले जो जिन्होंने अपना ये जर्नी स्टार्ट किया था, वो रो रो के गए यहाँ से कि सर हमको बहुत, आपको बहुत मिस करेंगे, ये बिल्डिंग को मिस करेंगे, ये माहौल को मिस करेंगे, ठीक है। तो वहाँ तक अपने आप को पहुँचाओ पहले, बराबर है। पाँच दस दस दिन में कंक्लूजन पे मत आओ, दो घंटे में कंक्लूजन पे मत आओ। कभी कभी ऐसा होता है, फॉर कोई टीचर थियरी पढ़ा रहा है, प्रैक्टिकल पढ़ा रहा है, it happens कि आ, वो आपको एक कंसेप्ट तक लेके जा रहा है, वो एक प्रोसेस है, he knows that, director है वो, एक्टर तुम हो, तो एक्टर ने ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बस अच्छी एक्टिंग करने का, डायरेक्टर ने जो बोला वो करने का, बराबर है कि नहीं। इसका एंड क्या होने वाला है, क्लाइमैक्स क्या है, तुमने तुमको जितना बोला ना उतना करने का उस दिन, है कि नहीं। क्योंकि तुम्हारे स्टेज पे जो खड़ा है वो डायरेक्टर है, उसने सौ सुपर हिट फिल्म ऑलरेडी बना चुका है वो, आप समझ रहे हो ना। तो <clears throat> तो जस्ट फॉलो the process, ठीक है बच्चों। Yes, thank you so much again and yes, off to Vishal.
Yes बेटा, जैसे सर ने कहा कि सब लोग जो है यहाँ भी जस्ट पाँच फेब को बैच खत्म हुई और सबने अपनी यादें जो यहाँ से लेके गए। हमारी यादें तो थी, पता नहीं और कौन कौन सी थी, आ, लेकिन यस आपके आपको भी सबके लिए ऑल the best. <laughs> आपको अच्छा पढ़ना है, अच्छा यहाँ पे अपना स्टडी प्लान करना है और आने वाले एग्जाम में बहुत अच्छा रिजल्ट लाना है। Thank you so much, thank you Shubham sir.
Thank
Okay, so अब हमारे शुभम सर law क्या होता है, एल ए डब्ल्यू, ओके वो पढ़ाने वाले हैं। <laughs>
thank you so much sir, thank you, thank you Vinod sir, thank you Ravi sir, thank you Bhavar sir, thank you Amol sir, thank you sir.
सर मेरी क्लास बीस मिनट एक्स्ट्रा रहेगी सर। चलो ऑल राइट गाइस, ऑनलाइन वाले बच्चों अगर तुम लोगों को थोड़ा सा अगर इशू आ रहा है ऑडियो में तो थोड़ा सा आज सह लेना, ये मेरी हाथ जोड़ के आपसे विनती है, कृपया करके मैं अगले सेशन में इसको सुधार दूंगा, ठीक है। वीडियो का ऑडियो खराब हो रहा था, चेंज करो क्लास, चेंज करो क्लास, चेंज करो, ये सब मत करना, ठीक है गाइस। आवाज क्लियर है पक्का? वो माइक रख दे, मेरे को लग रहा है जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है रख दे। चलो guys, so first of all welcome to C A intermediate. How are you all doing? कैसे हो आप सब? बहुत अटेंशन मिल रहा है ना आज तुमको, आज तुम ही तुम हो, है ना? दो दिन का मजा है बस, ठीक है। सुनो मेरी बात दोस्तों, क्या करने वाले हैं आज की क्लास में अपन लोग? आज की क्लास में हम लोग शुरू करेंगे एक सबसे प्यारा सब्जेक्ट जिसका नाम है, बोलो, अरे बोलो, अरे बोलो law. ठीक है सर, क्या आप मेरे को बता सकते हो law का पूरा नाम क्या है? ये ऐसा थोड़ी होता है सर, फाउंडेशन में भी पता नहीं चला, इंटर में थोड़ी पता चलेगा। सर यहां पे नाम है कॉर्पोरेट एंड अदर लॉस। कितने मार्क्स का आते हैं? कितने? हंड्रेड। इंटर में कितने सब्जेक्ट हैं? छह। ग्रुप दो, फर्स्ट ग्रुप में दूसरा सब्जेक्ट है कौन सा? Corporate and other law. ठीक है सर, सबसे पहले तो तुम लोग मेरे को अगले एक सौ साठ, एक सौ अस्सी, दो सौ घंटे जो भी लग जाए उतने घंटे आप मेरे को क्या करने वाले हो, सुनने वाले हो। तो उतनी देर सुनोगे तो दो तीन मिनट लगा के अपने आप को इंट्रोड्यूस कर लूं, पक्का? चलो एक छोटा सा गेम है तुम लोगों के लिए। तुम्हारे स्क्रीन पे दस बातें लिखी हुई है, दस में से पांच बातें मेरे बारे में गलत है और पांच बातें मेरे बारे में सही है। आप लोगों ने एक एक करके डिसाइड करना है, और कुछ नहीं तो आखिरी वाला सवाल तो सही बता ही देना, ठीक है। पर कितने सही है? पांच, और गलत कितने? पांच। सबसे पहला सर I have, अच्छा जिन लोगों ने डेमो देखा पिछले बार का, तुम लोगों ने सोचा होगा अरे ये तो मेरा खेला हुआ गेम है। बेटा पॉइंट्स बदल गए हैं, हर अटेम्प्ट में कुछ नया होता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं वहां फर्स्ट वाला यस था, यहां भी ऐसा नहीं होने वाला, ठीक है सर। सबसे पहला point, I have worked with a venture capital firm. Sir दुनिया में सब छोड़ो, ये बताओ ये होता क्या है? हाँ तो होता क्या है समझे तो ना, हाँ या ना बोले। सर वेंचर कैपिटल फर्म क्या होता है? शार्क टैंक देखा है? शार्क टैंक, उसमें जो शार्क बैठे ना उनका नौकरी करते थे हम। तुमको क्या लगा हम शार्क हैं? सर वो जो शार्क टैंक्स होते हैं ना उनको वेंचर कैपिटलिस्ट बोलते हैं। उनको क्या बोलते हैं? वो इन्वेस्ट करते हैं नए नए स्टार्टअप में। तो मैंने भी अपने सीए बनने के बाद मैंने डेढ़ साल तक एक वेंचर कैपिटल फर्म में काम किया जो क्या करता है, स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करता है। सर आपका भी स्टार्टअप में कोई इन्वेस्टमेंट है? सब आज ही बता दूं, सब आज खोल दूं, पोर्टफोलियो दिखा दूं? हाँ सर ये सही है दोस्तों, ये जो है ये चीज सही है। सेकेंड पॉइंट, थोड़ा एंगेज हो जाओ। ऐसे मेरे को ना ऐसा जज वो फीलिंग आ रही है ना, अरे जज कर रहे जज कर रहे, थोड़ा एंगेज हो जाओ, ठीक है। मैं अज्यूम कर रहा हूं सारे क्लास में जो बच्चे हमारे क्लास के बच्चे, उसके अलावा कोई भी नहीं है। सर सेकंड वाला, इतनी जल्दी कहां से आ गया ये? I am happily married.
तुम बोलोगे सर देखो मैरिड का तो पता नहीं, पर हैप्पीली जरूर नहीं हो सकता लाइफ में, ये कोई भी नहीं है, तो ये गलत ही है, है कि नहीं? यस सर, तो ये एब्सोल्युटली फॉल्स है। The second one is false. कौन सा वाला फॉल्स है सर, हैप्पीली की मैरिड? वो तुम फिगर आउट करो। थर्ड वाला, I have degrees other than C A. हवे में, हाँ देखो सर मैंने भी ये सोचा, जब मैं लिख रहा था ना, मैं सोचा शुभम बीकॉम तो है, फिर मेरे को ना मैंने बोला यार किसी को बताना नहीं है, तो अपने पास डिग्री है बीकॉम पर हम उसको गिनते नहीं है, तो हमारे पास सिर्फ एक ही डिग्री है प्रॉपर सीए। इससे तुमको एक चीज समझ आनी चाहिए कि जब अब तुम्हारी बीकॉम और सीए की लड़ाई होगी आगे जाकर के, जब लड़ाई होगी ना तो समझ जाना किसको ऊपर रखना है। अगर तुमको एमबीए करना है, किसको किसको सीए के बाद एमबीए करना है? बोले सर पहले सीए तो कर ले, पहले इतना तो हो ले, मम्मी पापा को इसी में कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। ठीक है, तो अपने को अगर सीए के बाद एमबीए करना है तो आप लोगों को बीकॉम लगेगा, पर यह नहीं राजू नंदा यूनिवर्सिटी, ऐसे ऐसे यूनिवर्सिटी का बीकॉम काम नहीं आने वाला। तो आप कोशिश हमेशा ये करना कि बीकॉम के वजह से सीए कॉम्प्रोमाइज जितना हो सके आप ना करो। कि पता चला एक एक महीने के लिए एग्जाम लिखने घर चले गए, मेरे को पता है अभी क्लास के बाद आओगे, सर मैं डेढ़ महीने के लिए घर जा रहा हूं। भाई ढाई महीने में तो कोर्स खत्म हो जाएगा, तुम डेढ़ महीने घर जाके क्या करोगे? तो इसलिए बीकॉम को सेकंड प्रेफरेंस में रखना प्लीज। फोर्थ पॉइंट सर, पहला वाला यस था, दूसरा वाला नो था, तीसरा वाला नो है, ठीक है। Fourth point, I have failed in one exam in my school. नहीं सर ऐसा थोड़ी हो सकता है, आप थोड़ी फेल हो सकते हो। सर देखो सही बताऊं ना तो मैं बायोलॉजी में फेल हुआ था। किसमें? बायोलॉजी में। घर वालों ने जोर जबरदस्ती करके बोला तू डॉक्टर बनेगा, तो मैंने क्या बोला था, इंट्रो सेशन है, दो मिनट लूंगा मैं, ठीक है, उसके बाद कभी अपने बारे में बात नहीं, सिर्फ तुम्हारे बारे में बात होगी। सर घर वालों ने बोला बायोलॉजी कर, साइंस कर, डॉक्टर वॉक्टर बन, क्या क्या रखा है सीएवीएम में, तब मन में भी नहीं था। तो उन्होंने क्या किया, इलेवेंथ ट्वेल्थ में मेरे को फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स सब दिला दिया, बोले जीवन में जो है वो सब पढ़ ले तू। और सर मैं बता रहा हूं बायोलॉजी में जो तुमको नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ाते हैं वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ में नहीं पढ़ाते। इलेवेंथ और ट्वेल्थ में ये लोग पढ़ा रहे थे प्लांट्स के बारे में, एनिमल्स के बारे में, मोटिवेशन रहेगा? तुम समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? नाइन्थ क्लास में पढ़े थे तुम प्लांट्स के बारे में? नहीं ना। तो भैया ये लोगों ने गलत दिखाया और बाद में बोला हाँ बायोलॉजी इंटरेस्टिंग है आ जाओ, पर ये सर झूठ था। तो मैंने क्या किया, ड्रॉप। तुम लोग जज कर रहे हो ना मेरे को, हाँ कि छी छी छी, ऐसा कुछ भी नहीं बोला, सब तुम्हारी सोच है। सुनो सर फोर्थ वाला पॉइंट क्या, सर आप कैमरा में आ रहे हो आ जाओ। फोर्थ वाला पॉइंट क्या था, I have failed in my one exam, the answer is yes. मैं नहीं पढ़ूंगा प्लांट के बारे में, मैंने साफ मना कर दिया, बोले कुछ इंटरेस्टिंग पढ़ाओ, तो उन्होंने मना कर दिया, तो हम छोड़ के सीए करने आ गए। सर फोर्थ वाला पॉइंट क्या है, फॉल्स नहीं, फोर्थ वाला ट्रू है। अब फिफ्थ वाला बताओ sir, I have done my articleship with Deloitte Bombay. Articleship is what, जो आप CA inter के बाद दो साल के लिए करने वाले हो। डेलॉइट क्या है सर? Big four. Sir क्या आप गेस कर सकते हो इंडिया में कितने बिग फोर हैं?
Interesting question. एक बच्चा सोच रहा है, बोले कितने हो सकते हैं? आठ। भाई बिग फोर यानी कि टॉप फोर फर्म्स है जिसमें से डेलॉइट एक आता है, है ना अभी भी? हाँ है, अभी भी डेलॉइट एक आता है। और डेलॉइट जो है वहां पे मैंने बॉम्बे में अपनी आर्टिकलशिप करी, वो तो एक अमेजिंग एक्सपीरियंस होता है, उसके बारे में फिर कभी बात करेंगे। तो फिफ्थ वाला भी सही हो गया। सर सिक्स्थ वाला, I binge watch a lot of series on Netflix. हमको कैसे पता होगा, हम आपके घर में रहते हैं, इसलिए तुक्का मारना है, ठीक है। वो फाउंडेशन में तुक्का एक्सपर्ट है ना अपन तो। सर तो I watch a lot of series, the answer is no, because a lot नहीं, अ लॉट का टाइम नहीं मिलता, चाहे सीए के पहले या सीए के बाद, पर एक बेसिक लेवल का सारे सीरीज हमने देख रखे हैं, चाहे हिंदी हो या इंग्लिश हो, ठीक है। तो ये सिक्स्थ वाले का आंसर क्या है? नो। मैं क्यों नहीं छोड़ रहा हूं पता है, नहीं तो तुम गिन लोगे, तीन ट्रू हो गए, तीन फॉल्स हो गए। सेवेंथ पॉइंट क्या लिखा है sir? I have hundred K plus followers on Instagram and YouTube. Sir आधे बोले सर यूट्यूब का पता है, आधे बोले इंस्टा का पता है, दूसरे का नहीं पता। सर सच या गलत? वो फोन खोल रहे हैं भाई, एग्जाम नहीं है कि सही आंसर लिख के ही आना है, तुक्का मारो और छोड़ दो। सर इसका आंसर है यस। फॉर्चुनेटली हमारे Instagram और यूट्यूब में दोनों में फॉलोअर्स अच्छे हैं। मैंने आपको क्या बोला था, मेथड ऑफ इंट्रोडक्शन है ये। तो सेवेंथ वाला क्या हो गया आपका? True. Eight, I am born and brought up in Pune. लगते ही नहीं हो सर आप, तो लगते हो कोई है इधर मालेगांव के बाजू में एक गांव है। सर क्या है ये? The answer is no. I basically belong to Odisha. In Odisha there is a very small town called as Rayagada. तुमने अगर सुना होगा तो अभी शार्क टैंक में एक नया शार्क आया, पता है, रितेश अग्रवाल। ओयो ओयो तो सुना ही होगा। हाँ क्यों तो, सही में सुना है? बाप रे। सर रितेश अग्रवाल जो है वो शार्क भी वहीं से बिलोंग करता है, वो भी उसी स्कूल से पढ़ा था जहां हम पढ़े थे। तो हम लोग साथ साथ में ऐसे मतलब एक दूसरे को नहीं जानते थे, ठीक है। तुमको क्या लगा? पर वो मेरे भाई का बहुत अच्छा, नहीं वो भी नहीं जानता था। तो रितेश अग्रवाल जो है वो रायगढ़ से बिलोंग करता है, वो शहर है, वहां से मैं बिलोंग करता हूं और मैं यहाँ पे पुणे में आकर के पढ़ाता हूं। ऑनलाइन वाले बच्चे आप लोगों के लिए बिल्कुल भी रेलेवेंट नहीं है। Sir last, I can sing and dance. तुमको मेरी गले गले की आवाज सुन के तुमको लग रहा है सिंग का कोई भी स्कोप होगा? अरे चलो रे, तुम तो फिर बोलोगे हाँ नाचते हो, हाँ नाच के दिखाओ, ये ले नाच के दिखाओ। भैया ऐसा नहीं है, देखो यहां पे गलत ये है, I can not sing but maybe I can dance, which we will do towards the end of both the groups, ठीक है। पर ये इसका आंसर क्या है? गलत। क्यों? क्योंकि गला गला मेरा साथ कभी नहीं देगा गाना गाने के लिए, तो ना तो मैं गाऊंगा और ना ही तुम ना ही तुम बोलोगे कि सर गा के सुनाओ ना। सर एक बच, पिछले बैच में एक बच्चा बोलता है सर नींद आ रही है गाना सुनाओ ना। मैंने सुनाया, वो सो ही गया एकदम खत्म। और लास्ट वाला सर आप लोगों के लिए इजी होना चाहिए ये, I read a lot of non C A books.
सीए पढ़ने के बाद ना तुमको लग रहा है कि हम जा करके कुछ और पढ़ेंगे, तो ये तुम लोगों की गलतफहमी है सर, पर इसका आंसर है yes. I spare forty-five minutes in a day towards the end of my day to learn something which is not related to C A, because दुनिया इससे भी बहुत ज्यादा बड़ी है। हम इस बहुत बड़ी दुनिया में एक बहुत छोटे से हिस्से हैं, तो इससे भी बड़ी दुनिया है, तो उसके लिए I spare forty-five minutes of the day every day in order to stay updated. But the answer is yes. Sir अब तो तुम गिनती भी नहीं कर सकते कितने हाँ या ना, पर यह था मेरा ब्रॉड इंट्रोडक्शन आप लोगों के लिए। जीवन में इसके बाद इतना समय मैं आपका कभी भी बर्बाद नहीं करूंगा। आज के लिए बस इतना ही था समय की बर्बादी। अब सर बात होगी सिर्फ आपकी और आपके प्यारे सब्जेक्ट की, जिसका नाम है law. एक बार भाई शो ऑफ हैंड्स, और देखो भैया मेरी आपसे ना हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, क्लास में मेरे साथ ऑनलाइन वाले बच्चे और ऑफलाइन वाले बच्चे प्लीज पार्टिसिपेट करना। क्या करना? पार्टिसिपेट, क्योंकि भैया it is a two way street. तुम अगर चुप रहोगे ना तो क्लास तुम्हारे लिए नॉन एंगेजिंग बनेगी। तुम देखोगे ऑनलाइन में भी बच्चे अननेसेसरली चीजें कमेंट पे टाइप करते रहते हैं ताकि वो एक्टिव रहे, उनको लगे कि सर ने मेरे को पूछा है तो मेरी बताने की जिम्मेदारी है। तो प्लीज मेरे साथ क्लास में एंगेज कीजिए। ऐसा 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 नहीं बैठने का, कैसा बैठने का? सीधा बैठने का, सामने बुक खोल के बैठने का। और आज हम लोग जो चीजें पढ़ेंगे वो आप लोगों ने नोट्स में लिखना भी पड़ेगा। पर सर मेरे को एक बात बताओ ना भाई, शो ऑफ हैंड्स, क्या के लिए हाथ उठा दिया? सब्र तो कर मेरे यार, तू सांस तो ले दिलदार। सुन भाई मेरी बात, फाउंडेशन में मैडम, फाउंडेशन में law से किसको किसको डर लगता था भाई? शो ऑफ हैंड्स कि भैया बाकी सब संभल गया, मैथ्स छोड़ दो, अब मैथ्स तो बीता हुआ दिन है, अभी जाने दो, अमन सर को याद मत करो। अभी ये बताओ फाउंडेशन से किसको किसको डर लगता था? हाथ खड़े करो। ये क्या होता है? मैं क्या ऐसे घुस के देखूं क्या तू हाथ खड़े कर रखा है कि नहीं? सर भाई शो ऑफ हैंड्स, गुड। मेरे को लग रहा है ये पूछना था किसको डर नहीं लगता है। हाथ नीचे करो। सर क्यों डर लगता था? क्योंकि सर कितना भी कोशिश कर लो, जो हम लिखते थे और जो आई सी ए आई लिखता था, छत्तीस का आंकड़ा हुआ करता था। हम कोशिश कर रहे हैं जितना पास जाने की, वो उतनी ताकत लगा रहा है दूर जाने की। दोस्तों सबसे पहले तो एक बात समझना, फाउंडेशन और इंटर के law में बहुत ज्यादा फर्क है। फर्क क्या है राजा? फाउंडेशन के law में आप लोग पढ़ते थे सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट, आप पढ़ते थे इंडियन पार्टनरशिप एक्ट, आप पढ़ते थे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। राजा ये सारी जो चीजें थी ना, ये law के आगे की डेट्स देखो कब बने हुए थे। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कब बना था? अठारह सौ बहत्तर। हमारे तीन जनरेशन नहीं पैदा हुए थे, उसके भी पहले के जनरेशन का है। सर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट, अच्छा आपका नहीं था न्यू सिलेबस में, वो है अठारह सौ इक्यासी का। और उसके बाद आप पढ़ते थे sales of goods act, Indian partnership act, और लास्ट में एक नया सा था कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह, जो हमको इतने के लिए इतना, जो इतना पढ़ना पड़ेगा पांच नंबर के लिए, वो हमको नहीं जमता था। तो सर हमारा तो सहारा एक ही था, बी सी आर पकड़ो, और पार हो लो। और हमारे तो टीचर ने भी साफ साफ बोल दिया था law नहीं हो पा रहे तेरे से, तू बी सी आर। बेटा देखो, सबसे पहले तो इन्होंने अभी न्यू स्कीम में फाउंडेशन में law सौ मार्क का कर दिया। दूसरी चीज अब आप समझो, जब आप इंटर में आ गए, जब आप इंटर में law पढ़ोगे तो इंटर के law का सबसे बड़ा सिलेबस है, बोलो कौन सा सिलेबस है law में सबसे बड़ा सिलेबस, कौन सा एक्ट सबसे ज्यादा है? कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह। तो सर कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह अभी तरोताजा बना है। So everything that you will see, everything that is written in the act, you can relate it to the practical world. अभी सर कोई खाली नहीं बैठा है। देखो अठारह सौ बहत्तर में तक क्या ब्रिटिशर्स थे, वो बोले बैठे बैठे क्या करे, करना है कुछ काम, बनाओ एक law लेके। तब प्रभु नहीं चलते थे, तब ब्रिटिशर्स का राज था भैया, जो भी हिटलर का नाम, ठीक है, पर तब वैसे law बनते थे। अभी जितने भी law बनते हैं ना, वो सारे के सारे law जो हैं वो आपको प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेट करने जरूर जरूर मिलेगा। सर आपका कंपनीज एक्ट वेरी इंपॉर्टेंट। आपका, आपको पता है इंटर में एल एल पी एक्ट भी है, ये यहां भी पीछा नहीं छोड़ेगा, नहीं छोड़ेगा। पढ़ा था एल एल पी फाउंडेशन में? अच्छा कितने लोग को पता है था तुम्हारे सिलेबस में? था ना सर? हमारे वही हमारा स्कीम तो आपको पता है ना, पांच नंबर के लिए इतना नहीं हो पाएगा। सर आपका पीछा नहीं छोड़ेगा एल एल पी आपके इंटरमीडिएट में बारह से चौदह नंबर तक का आने वाला है। और उसके अलावा जो अदर लॉज आपके बचते हैं ना, वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो मैं आपको डिटेल में अभी सारी चीजें बताऊंगा और आप लोगों ने लिखना भी है। सर प्लीज अपना नोट्स खोलिए, हेडिंग डालिए corporate and other laws. Please open a fair notes. अगर आप लोग एक क्लीन नोट्स लेके आए हो तो उसी को अपना फेयर नोट्स बना लो। जो बच्चे डेमो देखने आए हो, मैं तुमको थोड़ी देर आखिरी में थोड़ा ठुमके लगा के बताऊंगा, तुम लोग बताना कैसा रहा, उसके बाद डिसाइड कर लेना। पर जो बच्चे लोग क्लास शुरू करने के हिसाब से आए हो, प्लीज एक फेयर नोट्स खोलो। फेयर नोट्स में अच्छे से ऊपर हेडिंग डालिए corporate and other law. Sir आप आई सी ए आई मॉड्यूल से ही पढ़ाएंगे ना पलक जी? हाँ बिल्कुल आई सी ए आई मॉड्यूल से ही पढ़ाएंगे। आपके नाम का शायद स्पेलिंग गलत है, आप ठीक कर लो। सर ये आपने लिख लिया कॉर्पोरेट एंड अदर law? नहीं सर, हमने कॉर्पोरेट रेड पेन से लिखा एंड ब्लू पेन से, अभी अदर जो है रेड पेन से लिख रहे हैं, है ना मैडम? चलो अब sir corporate and other law को अगर मैं आपको बोलूं दो पार्ट में डिवाइड करो तो कर पाओगे? क्या क्या दो लॉज बनेंगे? एक तो कॉर्पोरेट law और एक अदर law. सर क्या आप इतने बच्चे जैसे पढ़ाने वाले हो? नहीं राजा, आज डेमो है ना, तो आज हम ये सब करेंगे। क्या कहा सर? फट गई ना, डर मत भाई, तो क्यों टेंशन ले रहा है? Sir corporate law and other law. अब sir corporate law and other law, can you tell me what do you mean by corporate law? चलो तुम मेरे से आगे मत लिखो रे, मैं भी तुम्हारे साथ लिखेगा, नहीं तो तुम लोग देख देख के लिख दे रहे हो आगे का। चलो सर आपने लिख लिया corporate and other law.
Corporate and other law. Sir दो पार्ट क्या हो गया? Corporate law, other law. Sir corporate law मतलब क्या? What do you mean by corporate? Do you mean corporate by corporate means company? Right, corporate means company, it means a structure. Sir Salmon versus Salmon, sir सुना सुना लग रहा है कि सुना सुना लग रहा है क्या भाई? नहीं नहीं, सैलमन वर्सेस सैलमन नहीं सर, हम सैलमन नहीं बोलते थे, हम सालमन बोलते थे। जो भी वो वर्सेस वो सुना, क्या कहता था सर वो? सर आपको पता है अगर वो केस लॉ ना होता तो तुम्हारी पूरी की पूरी कंपनीज एक्ट ना होती। तो ढूंढो सैलमन को। तुमको पता है सैलमन का पूरा नाम क्या था? अरुण सैलमन। इधर का ही था भाई अपने। अरे मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, सही में उसका पूरा नाम क्या था? Arun, A R O N, Arun Salomon नाम था। उसके केस लॉ में हुआ था, तुमको अगर याद होगा। सर देखो फाउंडेशन का जो बीकॉम वाले बच्चे हैं, अच्छा I want to see by show of hands and by online student के रिस्पॉन्स, कितने बच्चे डायरेक्ट एंट्री के हैं, प्लीज हाथ उठाइए। ठीक है, थोड़ी देर बाद मैं आप लोगों को एड्रेस करूंगा, कुछ स्पेसिफिक बातें बताऊंगा, वो आप मुझसे या, मुझे याद दिला देना। पर अभी के लिए ही समझो, सैलमन वर्सेस सैलमन एक केस लॉ था जो बच्चे सीए फाउंडेशन में पढ़ते हैं। It is introduction to Companies Act. अगर वो केस ना होता तो कंपनी को अपना वो एग्जिस्टेंस नहीं मिलता जो आज के डेट में कंपनी एग्जिस्टेंस में आती है। तुम बोलते हो sir company is a separate legal entity, it is an artificial person. ये सब कहां से आ रहा है? ये सब वो Salomon versus Salomon case law से आ रहा है। सर अब कॉर्पोरेट लॉ में आप हर वो लॉ पढ़ते हो जो आपके कंपनीज को अप्लाई करते हैं। हमारे सिलेबस में कौन से लॉ आते हैं सर? दो। पहला कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह, प्लीज इसको अच्छे से अपने नोट्स में लिखिए। पहला आ गया आपका कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह और दूसरी तरफ आता है आपका L L P act दो हज़ार आठ, brand new L L P act दो हज़ार आठ। ठीक है सर, क्या क्या कॉर्पोरेट लॉ में सिर्फ इतना ही लॉ आता है दुनिया में? हाँ मैडम, क्या कॉर्पोरेट लॉ में सिर्फ इतना ही लॉ आता है? नहीं, कॉर्पोरेट लॉ में बहुत सारे और लॉ आते हैं। आपका सेबी एक्ट आता है, SEBI SEBI Securities Exchange Board of India. Sir आपके कॉर्पोरेट लॉ में आपका फेमा एक्ट भी आता है। कॉर्पोरेट लॉ में आपके इंडियन पार्टनरशिप एक्ट भी एक तरह का कॉर्पोरेट लॉ है। क्यों? क्योंकि सर उसी को हमने एल एल पी में कन्वर्ट किया। आप आगे चल के समझोगे इंडियन पार्टनरशिप एक्ट का ही अपग्रेडेड वर्जन क्या हो गया है, एल एल पी। तो कॉर्पोरेट लॉ हर वो लॉ होता है जो एक कंपनी को अप्लाई करता है और अपना बिजनेस रन करने में हेल्प करता है। उनमें से हम सिर्फ दो लॉ पढ़ने वाले, एक तो आपका कंपनीज एक्ट और एक एल एल पी एक्ट। और दूसरी तरफ क्या लिखा है sir? Other law. Other law में क्या क्या आएगा राजा? Do you know your inter syllabus? Other law में क्या आएगा सर? अदर लॉ में सबसे पहला इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट।
सर पहले पहले के जमाने में, मतलब बीड़े भाई के जमाने में, बीड़े भाई के जमाने में इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट हुआ करता था इंटर का कोर्स, इंटर का कोर्स, ठीक है। अब वो उन्होंने क्या कर दिया, उसको यहां से हटा करके कहां शिफ्ट कर दिया, इन्होंने शिफ्ट कर दिया फाउंडेशन में। अरे वाह सर, सिलेबस कम हो गया। फिर इन्होंने फाइनल से बुलावा लाया और बोले फाइनल से ओ कौन सा डिफिकल्ट है, बोले हाँ तू, हाँ आ जा। कौन आया सर? एक नया चैप्टर आया आपकी सिलेबस में, फेमा। फिर अपन के मोहल्ले में ओ ओ सर ये फेमा है, ये फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट है। सर एक बार बोलो फुल फॉर्म, फॉरेन एक्सचेंज, बोलो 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 बोलो। Sir foreign exchange management act क्या है, थोड़ा इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, मेरी बात सुनना, बहुत ब्रीफ इंट्रोडक्शन। सन उन्नीस सौ सन नाइनटीन नाइंटी वन की बात है, ठीक है। Nineteen ninety one, back in nineteen ninety one, do you know India was in a very big crisis. Crisis ये था सर कि आपको पता है what is foreign exchange. Foreign exchange मतलब आप अभी के लिए सिंपल लैंग्वेज में ये समझ लो, हमारे इंडिया के पास यू एस का डॉलर कितना है, जितना हमारे पास यू एस का डॉलर है उतने हम ताकतवर हैं। ऐसे खो मत यार, अभी तो शुरू हुई है क्लास, अभी तो बहुत आगे जाना है। सर क्या करना है आपको, आपको ये देखना है इंडिया के पास डॉलर्स कितने हैं। अब सर क्या हुआ ना, आज तो क्या है, आज अगर मेरे को थाईलैंड घूमने का जाने का है तो मैं क्या करूंगा, मैं सीधा एयरपोर्ट जाऊंगा, एयरपोर्ट से मैं करेंसी खरीदूंगा और मैं सीधा थाईलैंड उतरूंगा। थाईलैंड में मेरे को वीजा ऑन अराइवल मिलेगा फ्री और मैं अंदर थाईलैंड में चला जाऊंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर सर आपके थाईलैंड जाने से गवर्नमेंट को प्रॉब्लम हो सकती है क्या, कि तू गया और तू इंडिया वहां पे खर्च कर, इंडिया की करेंसी वहां खर्च करके आ गया, मतलब वो देश हमसे थोड़ी सी ज्यादा अमीर हो गई, हमारा पैसा वहां खर्च हो गया ना, हमारे लोग वहां जाके खर्चा कर दिए तो वहां के पैसे बढ़ गए। वैसे ही ये तो आज के जमाने में है कि थाईलैंड जाना, यू एस जाना, न्यूयॉर्क जाना, लंदन जाना, कहीं भी जाना है, फ्लाइट पकड़े चले गए, वीजा ले लिए चले गए, आसानी से मिल जाता है। पर सर पहले के जमाने में, आज से तीस साल पहले नाइनटीन नाइंटी वन में it was not that easy. Cross border transaction जो है इंडिया और यू एस का, इंडिया और किसी और कंट्री का, वो नहीं होता था। उसके वजह से क्या हो रहा था पता है, इंडिया अपने आप में ग्रो नहीं कर पा रहा था, अकेले इंडिया ग्रो नहीं कर पा रहा था। तो सर उस समय पे नाइनटीन नाइंटी वन में जो सरकार थी, कौन सी सरकार थी सर नाइनटीन नाइंटी वन में? पी वी नरसिम्हा राव की सरकार जो थी, उसमें फाइनेंस मिनिस्टर था वो, समझे नहीं सर हम, अरे थोड़ा सा अपडेटेड रहो, चुप रहने वाले हमारे मनमोहन सिंह जी, जितने वो चुप रहते हैं ना उतने ही ज्यादा उनकी नॉलेज है। उन्होंने एक तरफा स्ट्रैटेजीज बना करके नाइनटीन नाइंटी वन में इंडिया को इस इकोनॉमिक क्राइसिस से निकाला था। पर क्राइसिस क्या थी सर, इंडिया के पास ना मुश्किल से दो हफ्ते का डॉलर था। मतलब आपको पता है ना इंडिया इंपोर्ट करता है और एक्सपोर्ट करता है। उस समय पे आपको क्या लगता है इंडिया इंपोर्ट ज्यादा करता होगा कि एक्सपोर्ट ज्यादा करता होगा?
इंपोर्ट ज्यादा, हम बाहर वाले शहरों पे डिपेंडेंट थे। तो सर आज अगर मैं बाहर से तेल इंपोर्ट कर रहा हूं तो मेरे को उनको डॉलर देना पड़ेगा, पर डॉलर देने के लिए होना भी तो चाहिए ना। सर हमारे पास सिर्फ इतने ही पैसे थे कि हम अगले चौदह दिन का इंपोर्ट सह पाते, उसके बाद बाहर वाला कोई भी हमको माल सप्लाई नहीं करता। उस समय हमारे मनमोहन सिंह जी ने दिमाग लगाया और बोला हमको ये जो बॉर्डर है ना, जहां पे हम इंडिया में अपना घमंड लेके बैठे हैं कि हम किसी के साथ डील नहीं करेंगे, हम अपने में काफी है, हमने बोला वो घमंड छोड़ना पड़ेगा। और मनमोहन सिंह जी ने बोला अब हम क्या करेंगे, अब हम क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन को बहुत ज्यादा लिबरल कर लेंगे। मतलब तुमको बाहर से आके इंडिया में धंधा करने करो, पर जब हमारे वाले बाहर आके तुम्हारे यहां धंधा करेंगे तुमको करने देना पड़ेगा। फिर देखते हैं ना कौन जीतेगा। तुम आके इंडिया में कमा के दिखाओ, हम जाके यू एस में कमा के दिखाते हैं। तो सर जब इन्होंने क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन शुरू किया, in a span of three years, we were back to normal. In a span of ten years, we became better than we ever were. हमारे पास इतने पैसे आ गए डॉलर रिजर्व्स कि अब हम डेढ़ साल दो साल आराम से चल जाएं, हमको कोई तकलीफ नहीं है। सर ये जो रिजर्व्स को वापस लाने का कमाल था ना, इसीलिए इसको करने के लिए इन्होंने एक्ट बनाया, फेमा एक्ट। क्या है ये? फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, कि अब हम फॉरेन एक्सचेंज को मैनेज करेंगे। Sir it is a very interesting chapter as compared to your Indian Contract Act और any other topic for that matter. ये आपका लेवल बहुत ऊपर लेके जाने वाले, ठीक है। इसके बाद सर दूसरा दूसरा चैप्टर क्या है सर? दूसरा चैप्टर है आपका जनरल क्लॉज एक्ट। क्या आप बता सकते हो सर जनरल क्लॉज एक्ट क्या है? Can anyone tell me what is General Clause Act? क्या हम आप फाउंडेशन में पढ़ के आए हैं क्या सर? मैं बताऊं, सुनो सर, जनरल क्लॉज एक्ट क्या होता है, मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना। सर एक ना बहुत इंटरेस्टिंग केस लॉ हुआ, ठीक है। एक लड़की थी, किसी पे वो नहीं वो नहीं वो नहीं, एक लड़की थी, उसका नाम था अदिति, ठीक है। वो क्या थी सर, वो एक बहुत बड़े कंपनी के सी ई ओ के पोजीशन में, बहुत अच्छे पोजीशन में थी। क्या नाम था लड़की का? अदिति। अब मेरी बात सुनना, अदिति क्या कर रही है, उसको ना उसने लॉ पढ़ा, कंपनीज लॉ पढ़ा, और लॉ पढ़ के ना उसको अचानक से आया एक बार गुस्सा। मैडम क्या आया? गुस्सा। क्यों आया गुस्सा वो उसने नहीं बताया। अब वो क्या सोच रही है, उसको उसको लग रहा है कि अब मेरे को ना लॉ परमिशन दे दिया है पूरा पूरा फ्रॉड करने का। उसने क्या किया, कंपनी चलाने में इतना ज्यादा फ्रॉड किया, इतना ज्यादा फ्रॉड किया कि उसने डेढ़ हजार करोड़ रुपए कंपनी के चुरा लिए, कंपनी के नाम पे चुरा लिए। उसको पकड़ लिए सर, कोर्ट में लेके गए। कोर्ट में लेके गए तो जज साहब ने बोला that you are liable for fraud और आपको दस साल के जेल जाना पड़ेगा और आपको दो हजार करोड़ रुपए देने पड़ेंगे। तो वो हंसने लग गई पागलों जैसे। कोर्ट बोल रहे पागल हो गए हो? बोले नहीं हंसे जा रही है, समझ नहीं आ रहा है सर, लोग में सब लोग देख रहे हैं क्या हो गया भाई, क्यों हंस रही है, इतना बड़ा एलिगेशन लगाए, दस साल के लिए जेल भेज रहे और जब जज साहब ने ऑर्डर दे दिया है। सर उस समय मैडम ने बोला सर कौन से सेक्शन में आप मेरे को ऑर्डर दे रहे हो? जज ने बोला फोर फोर्टी सेवन। मैडम ने बोला पढ़ो एक बार सर फिर से। तो वहां पे लिखा था in case of fraud He shall be liable for a for a jail of ten years and penalty of two times of the amount of fraud. तो फिर हंसने लग गई, बोले सर उसमें क्या लिखा है? ही, और मैं क्या? शी। ये लो मेरा बर्थ सर्टिफिकेट, ये देखो इधर लिखा है ना मैं क्या? शी, तो मेरे को ये एप्लीकेबल नहीं होएगा। जज बोला मोए मोए, बोले ये क्या हो गया भाई, इतना बड़ा केस लड़ते लड़ते लास्ट में इस पे डिस्कशन चल रहा है। तो सर जज साहब ने बोला अब देखो हमारा कमाल, जज ने खोला जनरल क्लॉज एक्ट, बोले हमसे ना law बनाने में ऐसी छोटी छोटी बातों का ध्यान नहीं रख सकते कि हर जगह ही she he she he she करेंगे। हमने बोला हर जगह हम ही लिखेंगे, और हमने जनरल क्लॉज एक्ट में लिख दिया he includes she, he includes she. अब जज ने बोला देखो जनरल क्लॉज एक्ट, अब तुम्हारा मोए मोए हिसाब बराबर। तो सर ये क्या हुआ, ये जनरल क्लॉज एक्ट है जो इंडिया में जितने भी law बने ना, वो चाहे आपका कंपनीज एक्ट हो, चाहे आपका इनकम टैक्स एक्ट हो, चाहे आपका जीएसटी एक्ट हो, जितने भी एक्ट हो, सबका सपोर्टिंग रोल प्ले करते हैं। सपोर्टिंग रोल मतलब तू आगे बढ़, मैं तेरे साथ हूं। कैसा, तू अगर ही लिखा है मैं संभाल लूंगा, शी है। कभी कभी तो सर इन्होंने अति कर दी। एक जगह law में लिखा था, सुनो, एक जगह law में लिखा था, law का सेक्शन नंबर थ्री है कंपनीज एक्ट का, क्या लिखा है देखो, लिखना मत, लिखा है a company may be formed for legal purpose. क्या purpose? Legal purpose. Legal purpose मतलब सर मैंने बोला मैंने एक कंपनी खोला, आओ मर्डर करें लिमिटेड। क्या खोला मैंने कंपनी? आओ मर्डर करें लिमिटेड। क्यों? मैंने बोला सर यहां पे लिखा है, अब अच्छा मैंने गलत किया कि सही किया? आओ मर्डर करो लिमिटेड खोल सकते हैं सर, कर रहे हो तो करो ना, ऐसा ओपन में काहे को करने का। पर मान लो अगर मैंने किया तो क्या मैं कर सकता हूं लीगली? नहीं। क्यों? लीगली मतलब law में कहीं तो मना करना चाहिए ना। सर यहां पे लिखा है a company may be formed for legal purpose, यहां पे वर्ड यूज्ड है मे। सर मे मतलब कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। It means a company may be formed for legal purpose, a company may not be formed for legal purpose. तो मैंने तो गलत इंटरप्रिटेशन नहीं किया। तो वहीं पे आपका जनरल क्लॉज एक्ट आता है, बोलता है मैं तेरा सपोर्टिंग रोल था ना, उसमें लिखा है समटाइम्स मे का मतलब शैल हो सकता है, समटाइम्स मे का मतलब शैल हो सकता है। अरे ये तो दादागिरी है ना भाई, तूने लिखा तूने लिखा a company may have two directors, तो मैंने पढ़ के दो रख दिया, बाद में आके बोल रहे हो मैं नहीं शैल तुमको रखना था, कम से कम दो रखना था, ये तो क्या जबरदस्ती है, तो तू शैल लिखना। तो law ने बोला हमारे यहां ऐसा ही होता है, करने का है तो कर, नहीं तो बाहर बंद करके बाहर चले जा तू। Sir this is called law of the land, मतलब तुम जिस जहां पे रहते हो वहां का जो भी law है वो तुमको कंप्लाई करना पड़ेगा। You can not put a lot of question mark against that law. तो यहां पे लिखा मैं है, पर इसका मतलब हम क्या करेंगे, शैल भी कर सकते हैं। अब सर इसी इंटरप्रिटेशन को लेकर के एक और लड़की आई, क्या रखें लड़की का नाम? मैडम आपका नाम क्या है?
मैडम आपका नाम क्या है? लीना, ठीक है। एक और लड़की है लीना। नहीं कि, किसी का क्लास में एग्जाम्पल नहीं लेंगे, क्यों क्यों नहीं लेंगे आपको अभी समझ में आएगा। सर एक इंसान है मिस्टर एक्स, ठीक है, इसके चार बेटे आठ बेटी। अब आप ये पूछेंगे कि सर क्या करते थे मिस्टर एक्स? मिस्टर एक्स बहुत बिजी इंसान थे, उनकी करोड़ों की जायदाद थी, दस हजार करोड़ की उनकी प्रॉपर्टी थी। सर पापा से मिली थी क्या? उनको कमाना नहीं पड़ता था क्या? कमाना पड़ता था, वो काम पे जाते थे, बहुत बिजी थे। तुम उनको ऐसा जज मत करो यार। सुनो तो सर उनके चार बेटे और आठ बेटी। अब सर क्या हुआ, आपने थोड़ी देर पहले पढ़ा ही इंक्लूड्स she. अब सर आपके ना एक, अभी तो ये चीजें चेंज हो गई है, पर आज से बारह पंद्रह साल पहले आपने कभी सुना होगा कि अगर ऐसा law था कि अगर पापा की डेथ होती है तो उनकी प्रॉपर्टी जो है वो सिर्फ उनके लड़के को मिलती है, लड़कियों को नहीं मिलती थी। ऐसा पहले जमाने में law हुआ करता था। अब सर एक लड़की थी, उसने लड़ लिया, बोले law में लिखा है that the property will go to the male descendant. Male descendant मतलब जो मेल लड़के हैं, मेल लड़के, ठीक है, जो मेल जनरेशन है, ठीक है। पर उसने लड़ लिया कि भैया जब ही इंक्लूड she तो मेल इंक्लूड्स फीमेल, तो अब प्रॉपर्टी जो है सिर्फ मेल को नहीं फीमेल भी मिलेगी। सर उसका आर्ग्यूमेंट सही था कि नहीं? ही इंक्लूड she तो मेल इंक्लूड्स फीमेल। law ने बोला अरे नहीं मेरी मां, ही इंक्लूड she ये कब? जब law का इंटेंट हो। पर जब हमने लिखा है मेल डिसेंडेंट को मिलेगा, तब इसका मतलब हमारा ये नहीं है कि फीमेल डिसेंडेंट को मिलेगा। वहां पे तुम ऐसा इंटरप्रिटेशन नहीं कर सकते। सर ये दादागिरी है। हाँ, कुछ कर सकते नहीं। आई सी आई ने कहीं पे जहां पे तुमको सेवेंटी आने थे वहां पे फोर्टी दिए, हाँ, कुछ कर सकते नहीं, चुपचाप सहने का। सर वैसे ही इन्होंने जनरल क्लॉज एक्ट में यही सारी चीजें लिखी है कि भैया he include she, male includes female, but sorry male does not include female, may can be read as shall. उन्होंने और क्या लिखा है पता है? अगर हम बैल कहें तो तुम बैल का मतलब गाय मत समझना। सर सही में? अबे मतलब हिंदी में नहीं लिखा है, इंग्लिश में और भी खतरनाक। बोले अगर हम बुल कहें तो तुम काउ मत समझना। सर ये सब पढ़ने वाले हैं। हाँ सर, इसीलिए इसका नाम क्या है? General clause act. ये क्या करेगा? ये आपके सारे law के लिए सपोर्टिंग रोल प्ले करेगा। अरे समझे क्या? Yes sir, again a very interesting chapter. अब सर ये सब होने के बाद, पूरा फाउंडेशन का law पढ़ने के बाद, पूरा इंटर का companies act, L L P act, FEMA और उसके बाद जनरल क्लॉज एक्ट पढ़ने के बाद आपका आखिरी चैप्टर आएगा, आखिरी चैप्टर आएगा इंटरप्रिटेशन।
Of statute. मतलब पूरी दुनिया घूम के आने के बाद अब ये तुमको बताएंगे law पढ़ा कैसे जाता है। भाई तो ये पहले बता देना, पहले बता देना कैसे पढ़ा जाता है। तुम लास्ट में बताओगे law को ऐसे पढ़ना है वैसे पढ़ना है, हमारा पूरा फाउंडेशन खत्म हो गया, पूरे इंटर का सिलेबस खत्म हो गया। पर सर ये चैप्टर अगर पहले पढ़ लोगे ना तो तुम्हारा law पर से भरोसा उठ जाएगा। तो इसलिए हम इसको कब पढ़ेंगे? एकदम अंतिम आखिरी चैप्टर जो है ये वाला करेंगे। सर ये मोर और लेस आपका क्या है, आपका कॉर्पोरेट एंड अदर law का सिलेबस है। तो इसका मतलब आप देख सकते हो अदर law में बहुत कम चीजें, और ये जो तीन चीजें हैं ना, इसका वेटेज कितना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पता है? Fifty, corporate law fifty, other law fifty. नहीं सर, इसका वेटेज है only thirty marks and the rest of the seventy marks comes from company law, corporate law, which is your company law plus L L P. Madam लिख लो ना। नहीं सर हम नहीं लिखेंगे, दूसरे क्लास में कल जाके बैठेंगे, फिर तो तीसरे, फिर उसके बाद चौथे, फिर डिसाइड करेंगे किधर का लिखने का। पर ठीक है, आज का दो घंटा तो वसूल लो, आज का दो घंटा क्यों बर्बाद करना है, लिख लो, क्या पता कल को इसी में आगे कंटिन्यू करना हो, क्योंकि ये सब नाच मैं फिर से नहीं करता, नाच only once, after that full पढ़ाई। ठीक है, मेरी बात सुनो सर, ये लिख लिया आप लोगों ने, ये क्या हो गया? Corporate law. Corporate law कितने मार्क्स का हो गया? सेवेंटी। अब सर प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना, इस बार इंटर का सिलेबस इन्होंने इतना प्यारा बनाया है कि थर्टी मार्क्स के लिए ना ये तीन चैप्टर पढ़ना बहुत पुराता है। पुराता in the sense it is absolutely worth it, you can put your hundred percent energy, क्योंकि थर्टी मार्क्स के लिए सही है। पहले इसी थर्टी मार्क्स में आपका Indian Contract Act, Negotiable Instrument Act, General Clause Act, Interpretation of Statute, चार बड़े बड़े चैप्टर आते थे। तो दो जो दो चैप्टर थे ना, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट और नेगोशिएबल, वो मिला के कितना लेता था? Twenty four marks. उसके बदले क्या आया है? फेमा आया है। So it is going to be definitely worth it. So now this has also become overall scoring. ठीक है, अब सर ये सिलेबस इंट्रोड्यूस करने के बाद मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि आपके फाउंडेशन में डर जरूर था, अग्रीड। सर ये डर कैसे खत्म होगा? ये डर कैसे खत्म होगा? सर सबसे पहले आपको पता है, आपने कभी ये कहावत सुनी है, make it fake it till you make it, fake it till you make it. Sir अगर आप अभी आप काउंसलिंग के लिए गए बहुत जगह, बहुत सारे लोगों से बात करी, कैसे शुरू किया? law से तो मेरे को डर लगता है, law तो मेरा नहीं बनता है, law तो मेरे को नहीं जमता है, लिखना तो मेरे को नहीं आता है, इंग्लिश मेरी थोड़ी वीक है। ये जो सारे सेंटेंसेस है ना, ये सारे नेगेटिव सेंटेंसेस है। तुम ये जितना बोलोगे, तुम ये इतना मानोगे, शायद इतना डर लगता भी नहीं है जितना तुम अपने मन को बता रहे हो। So this has to stop. Absolutely here this has to stop. You have to stop telling everyone and yourself कि भैया मेरे को law से फटती है फटती है। मैं तुमको ये वादा कर रहा हूं, एक महीने का समय and law will become your favourite subject. Law will be your go to subject. जब आपको पढ़ने का मन नहीं कर रहे, एक ही सब्जेक्ट आप खोलोगे वो है law. ये मैं करने की ताकत रखता हूं, अगर तुम मेरे साथ ये करने की ताकत रखते हो, अगर तुम, मैं पढ़ा रहा हूं बोलो कितना इंटरेस्टिंग है, तुम बोले नहीं सर मेरी तो फट रही है, ऐसा नहीं चलेगा भाई। क्या फट रही है? तुम अभी कंपनी एक्ट पढ़ोगे तुमको दिखेगा इतनी प्रैक्टिकल चीजें, तुम बोनस शेयर्स के बारे में पढ़ रहे हो, तुम राइट शेयर्स के बारे में पढ़ रहे हो, तुम जितने भी सब्जेक्ट पढ़ते हो ना, तुम जितना भी अकाउंट्स में पढ़ोगे उस अकाउंट्स का पूरा बेस कहां से आएगा? ये law से आएगा, क्योंकि law बोलता है कि कंपनी को अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाना पड़ेगा। law बोलता है कि कंपनी अगर तू शेयर्स प्रीमियम पे इशू करेगा तो तू शेयर प्रीमियम अकाउंट बनाएगा। कौन बोलता है? Law. So it is the company law which is giving, which is making all the other subjects what it is. So you have to make this very strong. This comfort will give you comfort in other subjects also. अरे समझे क्या? तो आज के बाद से आपको ये किसी से भी नहीं कहना है कि मेरे को law से डर लगता है, किसी को भले कह लो, पर अपने आप से ये कहना बंद करना पड़ेगा, सर law मेरा कंफर्ट जोन है और और पंद्रह बीस दिन में और भी ज्यादा कंफर्ट जोन में आ जाएगा। सर क्या आप लोगों ने ये लिख लिया? मैडम सीधा बैठो प्लीज। लिख लिया आप लोगों ने? पक्का? Done. Should I move to the next part? Okay sir. Sir आप लोगों को मैं कुछ आपके बेसिक uh, क्वेश्चंस का आंसर दे देता हूं। Sir which materials do you need, what materials do you need and how many notes do you need. आपको ये रहता है ना सर कितने नोट्स बनाने, क्या करने। सर सबसे पहले बता दूं आप लोगों को क्लास के साथ साथ क्या मटेरियल्स मिलेंगे। दोस्तों इंट्रो है, आराम से सारी चीजें सुन लो, ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, यही बातें तो बाद में याद आती है। मेरी बात सुनो सर, ये आप लोगों को क्लास के साथ मिलने वाले हैं दो किताब, ठीक है, बस इतना। सर मेरे को तो छह बुक चाहिए थे, नहीं भैया इतना, इतने में अपना हो जाएगा, ठीक है सर। इतने में क्या हो जाएगा? मेरे को पचास नहीं सर, मेरे को साठ चाहिए, अस्सी आएंगे, अस्सी नब्बे चाहिए, नब्बे आएंगे, ठीक है। तो ये वाली बुक सर, ये दो बुक काफी है, मेरी बात ध्यान से सुनना सर। पहली बुक है आपकी concept book the law summarised, और दूसरी बुक क्या है, question bank and M C Q. Sir ये जो law समराइज्ड बुक्स है इसमें आपका पूरा दो सौ पेज में law को समराइज कर दिया गया है। सर ये आपका छोटा आई सी आई मॉड्यूल है, ये आपका आई सी आई मॉड्यूल है। I C A I module is the base on which this book has been made. क्यों सर? क्योंकि sir I personally believe that the only secret to clear your C A exams is I C A I module. भैया एक बात बताओ, एग्जामिनर क्वेश्चन कहां से उठा के बनाने वाला है? मॉड्यूल से। जब अपने को पता है उधर से बनाने वाला है तो अपन इधर उधर कहीं पे भी आंख क्यों मारे, अपना फोकस क्लियर होना चाहिए। पर सर आई सी ए आई मॉड्यूल का एक प्रॉब्लम है, क्या? तीन मॉड्यूल आते हैं, तीन मॉड्यूल आते हैं और ले दे के मिला के सात सौ से साढ़े सात सौ आठ सौ पेज एग्जाम के पहले रिवाइज करना इम्पॉसिबल है। Not even next to impossible, it is straight forward impossible है। तो भैया और आपको फाउंडेशन से ये एक्सपीरियंस तो होना चाहिए। डायरेक्ट एंट्री वाले जिनको एक्सपीरियंस नहीं है, ऐसे सर मेरे बारे में तो बात ही नहीं कर रहे, तुम सुन लो ना क्या एक्सपीरियंस है, सुन के सीख लो। क्या कहा सर, इतना एक्सपीरियंस होना चाहिए कि जो मैं एग्जाम के डेढ़ दिन पहले नहीं पढ़ पा रहा हूं वो मैं एग्जाम में नहीं लिख पाऊंगा। So I have to ensure that I read each and everything on the day before exam. So from day one this is going to be your main book, This is going to be your bare act. This is going to be everything that you need from day one to the last day. Sir इतने में आपका law का पूरा कंटेंट खत्म हो जाता है। और उसके बाद आपको एक और बहुत प्यारी सी बुक आएगी जो आपकी है क्वेश्चन बैंक। सर ये जो क्वेश्चन उड़ गया ना, हाँ वो ग्रीन कलर का है करके उड़ जा रहा है ये। सर ये क्वेश्चन बैंक जो है, ये क्वेश्चन बैंक में पिछले आठ से दस अटेम्प्ट के सारे R T P, M T P, question paper सब कुछ कोलेट करके आई सी ए आई के पैटर्न में दिया हुआ है। You are going to, this book is more important than that book. Sir हमारा जो आज से दो अटेम्प्ट पहले law में एक तिरासी स्कोर लाया था जिस स्टूडेंट ने, उसने बोला सर एग्जाम के एक दिन पहले मैंने इस बुक को तीन बार रिवाइज कर लिया। और होता है एक दिन पहले तीन बार रिवाइज करना होता है, और जब इतना रिवाइज कर लेते हो ना तो बुक पे इतना कंफर्ट आ जाता है कि आराम से तुम कोई भी क्वेश्चन को जाकर के फेस कर सकते हो। So these two books are going to be your asset. अरे आपको मेरी बात समझ में आ रही है क्या? तुम्हारी भाषा में बोलूं तुमको झेप रहा है क्या मैं क्या बोल रहा हूं? पक्का झेपना बोलते हैं ना, ठीक है। तो these are the two materials that you are going to need. Sir आपको क्लास में कितने नोट्स बनाने? देखो तीन। सर law एक थियरी सब्जेक्ट है, मैं अगर ऐसे खड़े होके तुमको पढ़ाऊंगा तो तुम खड़े होके सो जाओगे, तुम बोलोगे भाई अपन सोते हैं बाद में देख लेंगे। सर law में अभी थियरी सब्जेक्ट में क्लास में पूरा अटेंशन लगाने का जिम्मेदारी मेरा तो है, पर साथ में तुम्हारा भी है। It is a fifty fifty game. अब तुम्हारा कैसे है सर? मैं जो भी चीज क्लास में पढ़ाऊंगा ना उसको मैं इस तरीके से स्क्रिबल करूंगा। ये जो मैंने लिखा है ना इसको मैं इस तरीके से स्क्रिबल करूंगा। Everything will be explained in a chart manner, everything, no matter how big the concept is. आपको क्या करना है, आपको अटेंशन देकर के ये चार्ट्स अपने भी नोट्स में बनाना है। सर मेरे को ये लगता है, मेरी ये थियरी है कि इंसान लिखते लिखते तो शायद नहीं सोएगा। अगर तुम उस लेवल पे पहुंच चुके हो जहां सर लिखते लिखते एक दिन मैं चलते चलते सो गया था, मेरे को बाजू वाले ने उठाया, बोल देख के चल भाई, तब मेरे को समझ आया भैया अगर इस लेवल पे पहुंच चुके हो ना तो थोड़ा सा आपको नीचे आना पड़ेगा। पर मेरा ये थियरी है कि लिखते लिखते नहीं सो सकते। So everything that is going to be written in the class you will have to scribble along with me. What did I say? What is that word? Scribble along. Scribble मतलब, हाँ सर स्क्रिबल मतलब वही ना, स्क्रीन है, हाँ आ, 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 वो स्क्रिबल नहीं, उसको कॉपी पेस्ट बोलते हैं। स्क्रिबल मतलब क्या, हर वो चीज जो तुम सुन रहे हो। Sir this is something which helped me personally crack any exam. आप हम लोगों में एक क्षमता होती है सर, सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग हो बोरिंग हो, टीचर नाच रहा हो या पढ़ा रहा हो, हम सो सकते हैं। हमने अपनी कला देखी है, हमको रात को जगने की और दिन को सोने की आदत है, और भगवान भी मजाल है जमीन में आके सुधार दे, वो भी नहीं सुधार पाएंगे। तो भैया अपने को क्या करना है, अपने को अपना अटेंशन बनाना है। उसके लिए एक ही तरीका है, क्लास में scribble. This is not only for law, for any other subject. Just मेरे को भी बोलना, देखो मैं तुमको डेमो में एक बात बताता हूं, क्लास की स्ट्रेंथ तो तुमको दिख ही रही है। क्लास इतनी बड़ी मैनेज कैसे होती है पता है? आज हमने छुपा के रखे, कल से चार बाउंसर आएंगे, चार बाउंसर क्लास के चारों कोने में रहेंगे। जब आप अच्छा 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 करोगे तब वो तुमको पकड़ करके बाहर भेज देंगे। जब आप क्लास में फोन चलाओगे, क्लास में एक जना भाई पिछले बैच में Instagram में दिशा पाटनी और मोनी रॉय ने नया नया फोटो डाला था, वो बंदा ऐसे देखे जा रहा है, वो अब वो स्क्रॉल भी नहीं कर रहे। मैं देखूं हमारे क्लास का मॉनिटर उसके बाजू में जाके ऐसे देखे जा रहा है। मैं बोला ये चल क्या रहा है, मैं बोला क्या हुआ, तो उसको अचानक से रियलाइज हुआ शिट मैं और नहीं देख सकता। फिर वो उसको पकड़ करके फोन लाके बोल रहे सर देखो। मैं बोला क्या हुआ, तो तो कहते हैं सर ये फोन क्लास में चला रहा था। तो हमने उसको बाहर कर दिया, फोन सीज कर लिया, घर पे फोन किया, और बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। क्लास का डेकोरम मेंटेन करने की जिम्मेदारी आपकी है। पर मैं क्या बोल रहा था, आपको एक नोट्स लाना है जो आपका स्क्रिबल नोट्स होगा। स्क्रिबल नोट्स में आप सिर्फ स्क्रिबल करोगे, और मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं जितनी प्यारी हैंडराइटिंग से स्क्रिबल करोगे उतना तुमको law से प्यार होगा। ऐसा हैंडराइटिंग बनाना जिससे अपना नोट्स लिख रहे हो, या और भी अच्छा बने तो अपनी वाली का लिख रहे हो, ये सोच करके बना लेना कि भैया उसके लिए लिख के दे रहा हूं, हाँ तो तो मैं कितना प्यार से लिखूंगा, जो भी तुम्हारा मन करे पर अच्छे से लिखना है। सर दूसरा बनेगा आपका कॉन्सेप्ट बुक। कॉन्सेप्ट बुक मतलब हमारे इस बुक में जितनी भी थियरी है वो पूरी थियरी समराइज मैनर में आपके नोट्स में उतरने वाली है अगले एक सौ अस्सी घंटे में। तो you need a fair notes, अच्छा सा नोट्स लेना, अच्छी सी हैंडराइटिंग बना करके उसमें अपन पूरा का पूरा law समराइज करेंगे। और तीसरा बनेगा आपका क्वेश्चन प्रैक्टिस का बुक। क्वेश्चन प्रैक्टिस का बुक जिसमें आप लोग बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे। तो तीन किताबें बनने वाली है। मैं आपको एक सजेशन देता हूं, दो बनाना, एक नॉर्मल किताब एक सौ चालीस पेजेस की जिसमें आप क्या करोगे, स्क्रिबल करोगे मेरे साथ। दूसरी किताब दो सौ पेजेस की जहां पे आप फर्स्ट हाफ में कॉन्सेप्ट बुक बनाओगे और सेकंड हाफ में क्वेश्चन बैंक बनाओगे, ताकि जिस दिन लाना है एक ही किताब लाए, जिस दिन नहीं लाना है उस दिन एक किताब नहीं लाओगे। कितने बुक बने टोटल? पहला कितने बुक बने टोटल? अब प्लीज थोड़ा जोर से बोलो ना, कितने बुक बने टोटल? पहला स्क्रिबल और दूसरा आपका question bank plus fair notes. ये दोनों नोट्स आपके लिए काफी होंगे आपको पूरा का पूरा law खत्म करने के लिए। उसके बाद सर और क्या सवाल है तुम्हारे? राइट, एक तो सर कितने क्वेश्चन लिखाओगे क्लास में? दो लाख, दो लाख क्वेश्चन, सारा हम लोग टैक्स का भी अकाउंट्स का भी सब इधर ही लिख देंगे। सर कितने क्वेश्चन लिखाओगे? आपके क्वेश्चन बैंक का वन थर्ड क्वेश्चन आपको लिखाया जाएगा, वन थर्ड क्वेश्चन इजी होगा तो हम छोड़ देंगे और वन थर्ड क्वेश्चन आपको क्लास में सॉल्व करवाया जाएगा। तो इस तरीके से आपका तीन पोर्शन में पूरा का पूरा क्वेश्चन बैंक भी खत्म हो जाएगा। उसके बाद सर एक ग्रुप या बोथ ग्रुप का डिस्कशन मैं अभी नहीं कर रहा। सर जिन लोग जो ऑनलाइन देख रहे हैं, जिन लोगों को नोट्स मिलेगी, नोट्स के बारे में बता दूं, जो फेस टू फेस बच्चे हो, तुम्हारा फर्स्ट लॉट आया है, वो फर्स्ट लॉट का तुमको बुक्स आज मिल जाएगा। जितने भी बच्चों का एडमिशन आज होगा, कल तक तुमको मैक्सिमम बुक्स मिल जाएगी। उसके बाद वाला लॉट अपना थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो आप लोग फटाफट जो भी है डिसाइड कर लीजिए, पर बुक्स ले लीजिए, क्योंकि कल से हमारी फुल फ्लो में वो चीजें जो एग्जाम में आने लायक है वो क्लासेस शुरू हो जाएगी। Because boss I am a firm believer of one thing, finish, start your course on time, finish your course on time and give maximum time for your self study. मैं कितना भी पढ़ा लूं, जब तक तुम खुद बैठ के नहीं पढ़ोगे ना, बोथ ग्रुप या सिंगल ग्रुप भी क्लियर नहीं होगा। So we have to start. बहुत ज्यादा हम ये गेम नहीं खेल सकते कि अरे आओ डेमो देखो, देखो मैं कितना खींच खींच के सुला सुला के पढ़ाता हूं। नहीं भैया, अपने को एक चैप्टर की जितनी वैल्यू है उतना टाइम देके अपने को आगे बढ़ना है। और सर लास्ट में फाउंडेशन का तुम लोगों को किसी ने बोला होगा, मैंने सुना है कुछ लोगों को बोलते हुए कि अरे बधाई हो फाउंडेशन हो गया, you are done with one third of the journey. Foundation is one third and then inter is one third and then final is one third. क्या तुम इतने बड़े हो गए ये समझने के लिए कि ये मेरे को बस मोटिवेट करने के लिए बोल रहे हैं, कि तुमको लगता है हाँ सर सही तो है? क्या बड़े हुए हो कि नहीं हुए हो? सर ये समझ लो that foundation is just the tip of the iceberg. Iceberg मतलब जो पानी के अंदर होता है ना आइस पूरा, जिससे टाइटैनिक ठुकी थी भाई, एक ऐसा आइस होता है, ठीक है, उसका टिप है। मैं कितना फ्लो में बोलता, तुम बोले हैं आइसबर्ग टिप, क्या क्या बोल रहे थे सर आप? अरे भैया टिप ऑफ the iceberg मतलब ये सिर्फ शो था। Foundation is basically just an entrance test. You will have to show your real power and real skills at C A intermediate level, and which we are going to do. Don't worry about it. भाई आया है, सब करा के देगा, ठीक है, तुमको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, बस तुमको साथ साथ में चलना पड़ेगा। अब सर आगे बढ़ते हैं मेरी क्लास। अभी हम लोग प्रैक्टिकली एक घंटे के टाइम पास के बाद जो जरूरी था तुमको बतानी, बहुत सारी चीजें जरूरी थी, पर अब मैं आप लोगों को ऑफिशियली वो चीजें लिखवाने वाला हूं जो आप लोगों के लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। और अब से शुरू हो रहा है आपका कॉर्पोरेट एंड अदर law का एक्चुअल सिलेबस। सर आज हम लोग सिर्फ बहुत सारा इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, बहुत सारी बेसिक चीजें पढ़ेंगे जो आगे आप चल के आपके लर्निंग के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सर हेडिंग डालो, नोट्स में लिखो, why law, why law. Sir कभी सोचा है law ना होता तो क्या होता? ओ भाई साहब फाउंडेशन फर्स्ट अटेम्प्ट में निकल जाता सर, इंटर में टेंशन ही नहीं होती सर। अरे मतलब सिलेबस में नहीं होता तो वैसा नहीं, अगर इंडिया में law ना होता तो क्या होता? Have you ever thought sir अगर इंडिया में law ना होता ना, बहुत ज्यादा केओस होता, बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस होते, बहुत सारे क्रिमिनल्स होते जो क्रिमिनल केसेस बढ़ रहे होते। इंडिया में कोई भी डेकोरम नाम की चीज नहीं होती। ये law है जो हर चीज को क्या करता है, संभाल के रखता है। You you may not be aware, but इतने सारे लॉज हैं जो छुपे छुपे लॉज हैं जो छोटी से छोटी बातों को संभालती है। आपको पता है एनवायरमेंट रिलेटेड law है? Do you know आपका जो ये ट्रैफिक सिग्नल्स होते हैं, वो ट्रैफिक सिग्नल का law है एक। आपको पता है पुलिस वालों के लिए अलग से पुलिस एक्ट है, आपको पता है टीचर्स के लिए ऐसा अलग से टीचर, कुछ भी बोलूं सुन के मत ले लो, टीचर्स के लिए का law? तुमको इधर ये बिल्डिंग में आने के बाद लगा क्या कोई law है? तुमको इस बिल्डिंग में आने के बाद लगा क्या कोई law? चलो चलो हाँ चलो हाँ आगे आगे, तुमको लगा क्या कोई law है? सर अभी तक फॉर्चुनेटली टीचर्स का तो कोई एक्ट नहीं बना है, बट बहुत सारे ऐसे एक्ट है जो क्या करते हैं, इंडिया का डेकोरम मेंटेन करते हैं। अब सर मेरे को एक छोटी सी बात बताओ, पहले मैंने तुमको बोला कॉर्पोरेट law पढ़ेंगे, फिर मैंने तुमको बोला कॉर्पोरेट कंपनीज एक्ट पढ़ेंगे। ये law में और एक्ट में फर्क क्या है? What is the difference between law and act? आपने एक जगह कॉर्पोरेट law बोला, एक जगह कंपनीज एक्ट बोला। भाई शो ऑफ हैंड्स कौन कौन बता सकता है? पूछूंगा नहीं, नहीं पूछूंगा वो मेरे ऊपर है। बताओ भाई शो ऑफ हैंड्स कौन कौन बता सकते हैं? बाकी लोग, जो लोग हाथ नहीं उठाएंगे उनको पूछूंगा। सर क्या है? प्लीज खड़े हो जाओ प्लीज। हाँ कंफर्टेबल? हाँ ऐसा नहीं तो क्या हुआ ना, एक बार बच्चे ने सर मेरे को मम्मी की याद आ रही है, बोला बैठ जा भाई बैठ जा, इतना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं था। बोल क्या हुआ? What is the difference between corporate law and Companies Act? Act specific है बहुत ज्यादा और law ब्रॉडर सेंस में है। Law ब्रॉडर सेंस में है। क्या मतलब सर? मतलब आप जो है आपने एक्ट बोला, मैंने कंपनीज एक्ट। सर जब आप कंपनीज एक्ट पढ़ते हो ना तो एक्ट के साथ कुछ और चीजें काम में आती है, जिसको हम कहते हैं रूल्स, जिसको हम कहते हैं सर्कुलर्स, जिसको हम कहते हैं नोटिफिकेशंस। ये सारी चीजें मिला करके क्या बनता है आपका law. So law is a very broader thing and act is a part of it, rules are a part of it, notification and circulars are a part of it. अब सर कौन क्या है, कौन कौन बनाता है, वो सब हम धीरे धीरे पढ़ेंगे। पर सर जब हम कहते हैं कॉर्पोरेट law, उसमें कंपनीज एक्ट भी आते हैं, उसमें एल एल पी एक्ट भी आते हैं, उसमें सेबी एक्ट भी आते हैं, उनके सारे रूल्स भी आते हैं। तो ये सारा मिला करके क्या बनता है? कॉर्पोरेट law, जो कॉर्पोरेट को कंट्रोल करता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आज अगर मैं आपको बोलूं कि इस क्लास को मेंटेन करने के लिए हमको एक law बनाना पड़ेगा, तो सर क्लास को मेंटेन करने के लिए law बनाने के लिए आपको अलग अलग एक्ट्स बनाने पड़ेंगे। जैसे कि एक्ट में आपने पहले बनाया लेट एक्ट, मतलब क्लास में लेट आए तो क्या होगा। दूसरा बना लेट टू एक्ट, मतलब क्लास में आके लेट गए तो उसका क्या law होगा। तो ऐसे अलग अलग एक्ट्स बनाएंगे और ये एक्ट्स मिला के क्या बनेंगे बनेंगे क्लास law, जिससे क्या होता है ओवरऑल पूरी की पूरी क्लास मैनेज होती है। So there is a difference between law and act, और law जो है वो ब्रॉडर वर्ड है, एक्ट जो है वो शॉर्टर वर्ड है। सर प्लीज अपना नोट्स खोलो और ये लिखो एक्ट, एक मैथ्स फॉर्मूला जैसे लिखो, एक्ट प्लस रूल, लिख लिया आपने, act plus rule plus circular, सबको बांट दिया, अभी आए दोस्तों आप लोगों को सबको ये डेमो बुक मिलेगा, तो ये डेमो बुक ले लीजिएगा और ये डेमो बुक लेते हुए जाइएगा, या फिर ये लोग डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तब ले लीजिएगा।
<coughs> हाँ आराम से कर दे साइड से। सर आपने लिखना है act plus rules plus circular plus notification is equal to law, ठीक है। अब सर मेरे को एक बात बताओ, आपने अभी शायद डी टी की क्लास में भी पढ़ा होगा, शायद नहीं पढ़ा होगा, एक एक्ट बनता कैसे? How do you make an act? आज एक्ट बनाता कौन है सर मेरे को बताओ, एक्ट कौन बनाएगा? Central government? कि मैं बैठा, मैंने सोचा एक काम करते हैं, दुनिया में ना बहुत ज्यादा मस्ती हो रही है, एक काम करते हैं, एक एक्ट बना देते हैं। मैं घर में बैठा बैठा सोच रहा हूं, ऐसा तुम एक्ट बना सकते हो क्या? नहीं। एक्ट बनाने का पावर किसके पास है सर? आपने बोला पार्लियामेंट। क्या बोला आपने? पार्लियामेंट। क्यों सर पार्लियामेंट? अच्छा पार्लियामेंट में किसके पास पावर है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि ओपोनेंट के? मतलब मोदी जी बनाएंगे कि ओपोनेंट में कौन है? राहुल गांधी। राहुल गांधी कौन बनाएगा? मोदी जी बनाएंगे कि राहुल गांधी बनाएगा? सर सेंट्रल गवर्नमेंट जनरली जो एक्ट है वो कौन बनाता है? जनरली सेंट्रल गवर्नमेंट बनाता है। क्यों? क्योंकि सर उनकी मेजोरिटी होती है, उनकी क्या होती है? उनकी ताकत होती है। तो सर पार्लियामेंट law बनाएगा। अब पार्लियामेंट law बनाएगा ये किसने कहा? सर डी टी की क्लास में। अरे नहीं, मतलब पार्लियामेंट को पावर किसने दिया? सर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने। सर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है जो हमारे भारत का संविधान है, वो कहता है कि law बनाने का पावर किसके पास है? पार्लियामेंट के पास। सर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया किसने लिखा था? अमित शाह। मेरे को तुम पूछो, तुमको जो पूछना है मैं बोलूंगा, मेरे को जो बोलना है मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता। अरे भाई मेरे doctor B R Ambedkar ji ने क्या लिखा था कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, उसमें उन्होंने पावर दिया था कि भैया law बनाने का पावर किसके पास है? हमारे एक बार के लिए समझ लो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है। सर आप जो पार्लियामेंट ऑफ इंडिया बोल रहे हो, आपने समझना पड़ेगा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में लिखा है पावर जो है ना वो तीन तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होता है, तीन तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होता है। इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में तीन अलग अलग लिस्ट बना रखे हैं। क्या तुमने सुना है? पहला लिस्ट क्या है? ये तो सर हमारे आज के क्लास का रिवीजन हो रहा है। पहला लिस्ट क्या है? यूनियन लिस्ट, दूसरा स्टेट लिस्ट और तीसरा कॉन्करेंट लिस्ट। ये तीन लिस्ट जो है इन्होंने बना रखा है। अब सर यूनियन लिस्ट में पावर किसको दे रखा है? सेंट्रल गवर्नमेंट को कि सी जी तू जा law बना ले। स्टेट लिस्ट में स्टेट गवर्नमेंट। सर आपको पता है बहुत सारी चीज आज भी स्टेट गवर्नमेंट मॉनिटर कर रही है, जैसे कि पुलिस और मेरे मैं बताता हूं अल्कोहल, ड्रग्स, लिकर, ये सब किसके कंट्रोल में है? ये सब के सब स्टेट गवर्नमेंट के कंट्रोल में। और सर तीसरा आता है कॉन्करेंट। कॉन्करेंट का मतलब जहां हम साथ मिलके काम करेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो साथ मिलकर के काम करते हैं। अब सर कंपनीज एक्ट बनाने का पावर तुमको क्या लगता है कौन से लिस्ट में दिया होगा?
सर स्टेट को अकेले पावर तो नहीं दे सकते क्योंकि कंपनी इंडिया लेवल पे काम करती है, कॉन्करेंट की कोई जरूरत नहीं है। तो हमने पावर दे रखा है यूनियन को, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर है क्या बनाने का? कंपनीज एक्ट बनाने का। सर कंपनीज एक्ट क्या आपको पता है कौन से साल में आया? कंपनीज एक्ट आया है दो हज़ार तेरह में। सर तो ये एक्ट आता कैसे? दो हज़ार तेरह में किसकी सरकार थी? मान लो मोदी जी की सरकार थी, मान लो मोदी जी की सरकार थी, ठीक है, अपन यही मानेंगे, ठीक है, पीछे आगे हर जगह मोदी जी की सरकार। अब मेरे को ये बताओ, मान लो मैं ना तो बीजेपी को सपोर्ट करता हूं ना मैं कांग्रेस को सपोर्ट करता हूं, मेरा सपोर्ट हमेशा रहता है ह्यूमर की तरफ, जहां निकल जाए। कल को जिसको जो बोलना पड़े अपन बोल लेंगे ह्यूमर के लिए, पर मेरा कोई ऐसा बायसनेस बीजेपी बीजेपी की तरफ नहीं है, ठीक है। अब मेरी बात सुनो सर, मैंने क्या कहा, कंपनीज एक्ट कब बनाए? दो हज़ार तेरह में। क्या आप मेरे को बता सकते हो दो हज़ार तेरह में कंपनीज एक्ट आया कैसे होगा? एक दिन ऐसे ही मोदी जी सुबह पांच बजे योगा कर रहे होंगे, उनको लगा यार कंपनी के लिए एक्ट बनाते हैं, जाओ बनाओ। ऐसा बना होगा सर? लगभग ऐसा बना होगा। मोदी जी को लगा होगा कंपनीज को कंपनीज एक्ट की जरूरत है, तो वो क्या करेंगे सर? खुद बैठ के आओ पेपर पेन दो मैं लिखूंगा मित्रों। नहीं सर, ऐसा एक्ट नहीं बनेगा, तो कैसा बनेगा? आपको पता है सेंट्रल गवर्नमेंट के बहुत सारे अलग अलग क्या होते हैं, मिनिस्टर्स होते हैं, बहुत सारे अलग अलग मिनिस्टर्स होते हैं। जैसे कि आपके minister of railways, minister of public health, minister of education, minister of transport, हर चीज के अलग अलग मिनिस्टर्स हैं सर। वैसे आपके यहां पे दिखाता हूं मैं आपको, ये देखो ये हमारे मोदी जी हैं, कितने खुश हैं, देख रहे हो आप, खुशी देख रहे हो उनके चेहरे पे, ठीक है। वो उन्होंने वो रेस्पेक्ट के लिए पहनाया, हाँ, तुमको लगा अरे ये कब हो गया, हो गया क्या? नहीं हुआ भाई, ये हमारे मोदी जी है, ठीक है। अब मोदी जी के नीचे देखो बहुत सारे अलग अलग मिनिस्टर्स हैं। तो पहले हमारा minister of commerce and industry, उसमें कौन आते हैं सर? ये पीयूष गोयल जी हैं, जो एक खुद अपने आप में एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है। तो सीए पीयूष गोयल जो है वो हमारे कॉमर्स मिनिस्टर है। और उसके बाद सर आप देखोगे मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस और ministry of corporate affairs, sir दो दो सीट लेके बैठे हैं मैडम, इनको प्रणाम करो भैया, यही है जो तुम्हारा टैक्स बनाते हैं, यही है जो आपका जीएसटी बनाते हैं, यही है जो इन्होंने आधा सिलेबस लिखा है तुम्हारे law का, तुम्हारे CA inter का और सीए फाइनल का आधा सिलेबस कौन लिखा है? इन्होंने, मैडम ने लिखा है। तो सर ये मैडम कौन हो गए? Ministry of finance, ministry of corporate affairs. और उसके अलावा सर इनको कैसे छोड़ सकते हैं, इनको कैसे छोड़ सकते हैं भैया? ये कौन है हमारे जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन लिखा था? भैया ये अमित शाह है सर। ये कौन है? ये हमारे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है सर। ऐसे बहुत सारे अलग अलग मिनिस्टर्स हैं। तो अब मोदी जी क्या करेंगे, किसी को कॉल लगाएंगे कि कंपनीज एक्ट बनाना है। क्या तुम मेरे को बता सकते हो इनमें से कंपनीज एक्ट कौन बना सकते हैं?
अमित शाह। वो सिर्फ दूसरी जगह से पार्टी खींच के ला सकते हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो इस तरह का काम, ये सब बैठ के पेपर पेन वाला काम वो नहीं करते। अब सर मेरे को बताओ, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, अब किसको कॉल लगाया जाएगा? ये मैडम को जिनका नाम है निर्मला सीतारमन जी। अभी आए थे ना एक तारीख को बजट लेकर के, ठीक है, जहां पे बोले हम कुछ नहीं देंगे, हमारी सरकार लाओगे तो मिलेगा वरना भाड़ में जाओ। पूरा स्पीच इतना ही था ना उनका। सर अब मेरे को बताओ, इनको कॉल जाएगा, अब जब इनको कॉल जाएगा कौन सी हैसियत में जाएगा, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट? सर ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की हैसियत में। जब इनको टैक्स के लिए कॉल जाता है ना, तो इनको मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के रोल में कॉल जाता है, पर अब कौन से रोल में कॉल जाएगा? मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं? M C A, ministry of corporate affairs. बहुत बार बार आप सुनोगे। अब इनको कॉल जाएगा, बोला जाएगा कि भैया एक ड्राफ्ट बनाओ, एक एक्ट बनाओ जो क्या होना चाहिए, जो कंपनीज को कंट्रोल करे। तो अब क्या निर्मला मैडम सुबह छह बजे लेके बैठ जाएंगे क्या पेन, लाओ मैं लिखती हूं? नहीं सर, अब क्या होगी पता है, अब एक कमिटी बनेगी जिसमें इंडस्ट्री के सारे एक्सपर्ट्स को लाया जाएगा, जितने भी बड़े लोग हैं जिनको क्या समझता है, जिनको समझता है कंपनी लॉ क्या है, कैसे काम करती है, उनको बैठाया जाएगा। उस कमिटी को बोला जाएगा कि तुम एक ड्राफ्ट लिखो। क्या लिखो राजा? ड्राफ्ट लिखो। उस ड्राफ्ट का एक नाम होता है, क्या उसको बोलते हैं? बिल। मान लो सर उन्होंने ये बिल लिखा, बोले हमारे हिसाब से ना कंपनीज एक्ट ऐसा ऐसा दिखना चाहिए। अब सर क्या ये सबको एप्लीकेबल हो गया? एक्ट को अप्रूव कौन करता है? पार्लियामेंट। अभी तक किसने बनाया है? निर्मला मैडम के टीम ने बनाया है। अभी तक किसी ने इसको अप्रूव नहीं किया है। अब क्या होगा सर इस बिल का? सर इस बिल को पास करवाया जाएगा। कैसे सर? चालीस दे दो पास हो जाएगा। बिल को पास बिल को पास कैसे करोगे? हाँ सर, बिल को आपको लेके जाना पड़ेगा हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट में, विधानसभा और विधान परिषद। यस, तू चाकू गोप देना सर। दो हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट है सेंट्रल में, एक तो आपका लोकसभा और एक राज्यसभा। अब मैं वो बातें बताऊंगा जो तुमको नहीं पता है, तो सुन लेना, ओवर कॉन्फिडेंस में मत चलना कि अरे ये तो हमको आता है, आता होता तो नहीं बताता। मेरे को बताओ ये बिल कहां जाएगा, लोकसभा की राज्यसभा की कहीं भी? लोकसभा पहले जाएगा कि राज्यसभा पहले जाएगा कि कहीं भी पहले जाएगा? कहीं भी। You go to first Lok Sabha, you go to first Rajya Sabha, it doesn't matter. आप पहले राज्यसभा में अप्रूवल करवा के फिर लोकसभा के पास ला सकते थे, चलता है। पर सर ये जो बिल है ना, इसके बहुत अलग अलग टाइप्स होते हैं। कुछ मनी बिल होता है, कुछ फाइनेंस बिल होता है, कुछ ऑर्डिनरी बिल होते हैं, ऐसे अलग अलग टाइप्स होते हैं। उसमें सिर्फ एक बिल है जिसको हम कहते हैं मनी बिल। क्या कहते हैं? Money bill. उसमें बस लिखा हुआ है कि यह सबसे पहले लोकसभा में जाएगा, बस, बाकी हर बिल पहले लोकसभा में भी जा सकता है और बाद में राज्यसभा में भी जा सकता है। दो हज़ार सोलह में ऐसे बहुत सारे एक्ट पास हुए जो पहले राज्यसभा में गए और बाद में लोकसभा में आए। क्यों पता है?
क्यों पता है भैया? मोदी जी ना ऐसे ही मोदी जी नहीं है। उस समय के लिए मोदी जी की सरकार थोड़ी सी लोकसभा में हिली थी, तो उनको पता था पहले लोकसभा में जाऊंगा ना तो मेरे बिल्स अप्रूव शायद ना हो, तो ये वो क्या करते थे, पहले लेके आते थे राज्यसभा से। राज्यसभा में उनकी सीट भरी हुई थी, तो वो क्या करते थे, वहां से अप्रूवल लाने के बाद कहां पे आते थे, लोकसभा में। तो सर मनी बिल में क्या आता है पता है आपका? ये जो इनकम टैक्स एक्ट बनता है ना, ये मनी बिल है। तो income tax act by law सबसे पहले कहां पे जाएगा, लोकसभा में। पर कंपनीज एक्ट हो गया या कोई भी और एक्ट हो गया, वो पहले राज्यसभा में भी जा सकता है, पहले लोकसभा में भी जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सर आप दोनों हाउसेस का पार्लियामेंट अप्रूवल करवाओगे। मान लो मैं पहले चला गया लोकसभा के पास, फिर किसके पास जाऊंगा, राज्यसभा के पास। सर जब राज्यसभा के पास चला गया, अप्रूव हो गया, उसके बाद अब उसके बाद आपको जाना पड़ेगा मुर्मू जी के पास। किसके पास? प्रेसिडेंट साहिबा के पास। मैडम ये हमने बिल बनाया है, जरा इसको अप्रूव कर दो। मैडम का काम है अप्रूव करना। मैडम यूजुअली देखते हैं, हाँ बोले हाँ इतना कौन पड़ेगा, अप्रूव। तो वो क्या हो जाता है, अब आपका बिल अप्रूव हो गया एक बार, तो वो क्या बन गया सर, बिल अब क्या बन गया, एक्ट। बिल का मतलब था ड्राफ्ट और एक्ट मतलब क्या, अब ये लॉ बन चुका है। सर अब आपका बिल क्या बन गया, एक्ट। अब ये मिलीमीटर क्या बन गया है, सेंटीमीटर। मिलीमीटर अब क्या बन गया, सेंटीमीटर। पर सर ये जो बिल बनाया है जिसको हमने एक्ट बोल दिया, इसको मैं अपने बैग में रख लूंगा तो हो जाएगा? अरे आम सरकार को कैसे पता चला क्या लॉ बनाए, क्या कंप्लाई करना है क्या नहीं करना है? इसमें मैंने लिख दिया आज से हर कंपनी में दस डायरेक्टर होनी चाहिए, पांच उसमें से विमेन डायरेक्टर होनी चाहिए। अरे उसको बताएगा कौन, उसको एप्लीकेबल है। तो आप क्या करोगे sir, you will have to publish this. कहां पब्लिश करोगे sir? There is a website called as Official Gazette of India, जहां सरकार अपने सारे लॉ को क्या करती है, पब्लिश करती है। जिस दिन ये पब्लिश हुआ ना, उस दिन ये एक्ट क्या हो गया, ऑफिशियल हो गया। अरे समझे क्या तुम मेरी बात? Yes sir. तो आप नीचे प्रोसेस देखो, सबसे पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या बनवाया, बिल। बिल किसने बनाया, कमिटी ने बनाया। उसके बाद कहां पे जाता है ये, लोकसभा। लोकसभा के बाद राज्यसभा, राज्यसभा के बाद प्रेसिडेंट का एसेंट जैसे ही मिला तो वो क्या बन गया, एक्ट। और अब वो कहां जाता है सर, ऑफिशियल गैजेट में। सर जिस दिन मैंने इसको ऑफिशियल गैजेट में अपलोड किया, क्या उसी दिन से एप्लीकेबल हो जाएगा? हां, मैंने आज अपलोड किया, आज क्या डेट है, फोर्टीन फरवरी। अच्छा मैं आगे बढ़ भाई, आगे बढ़। क्या है आज, फिफ्टीन फरवरी। तो आज फिफ्टीन फरवरी को एप्लीकेबल हो जाएगा? नहीं सर, ये आज एप्लीकेबल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। इसमें ना फर्स्ट पेज में लिखा होगा कि ये कब से एप्लीकेबल है। आज मानो फरवरी है, पर मैं अगर बोलूं ये फर्स्ट अप्रैल से अप्लाई होएगा तो ये फर्स्ट अप्रैल से अप्लाई होगा। आज अपलोड करने से कोई फर्क नहीं पड़ता। अरे समझे क्या मेरी बात? Yes sir, this is how an act comes into picture. Sir ये समझे तुम? देखा था तुमने यहां पे मिलीमीटर और सेंटीमीटर में इंसान बदल गया, पर वहां पे बिल और एक्ट में जो प्रोविजन लिखे रहते हैं वो लगभग सेम रहते हैं। अब प्लीज अपने नोट्स में लिखो, हेडिंग डालो, how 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 does an act come into picture?
How does an act come into picture? Point number one, the concerned ministry, मैं डिक्टेट कर रहा हूं, प्लीज उसी स्पीड में लिखो। कंसर्न्ड मिनिस्ट्री, ब्रैकेट में लिखो M C A, prepares a draft, prepares a draft, bracket में लिखो known as known as bill. Point number two, bill is then bill is then approved by the houses of parliament. Bill is then approved by the houses of parliament. Bracket में लिखो लोकसभा slash Rajya Sabha. Second second point में ही एक लाइन छोड़ के नीचे डालो note, bill may be approved, bill may be approved first in either of the houses, in either of the houses, that is I dot E dot वो वाला, that is a bill may be first approved by, a bill may be first approved by, a bill may be first approved by Rajya Sabha as well. A bill may be first approved by Rajya Sabha as well. ठीक है, ब्रैकेट में एक ब्रैकेट, उसी के आगे एक ब्रैकेट डालना, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट क्या है बताओ, money bill, except in case of, except in case of, ऐसे एक एक लाइन मत छोड़ो मैडम, बहुत जगह ले लेगा, साथ में ही लिखो, except in case of money bill, except in case of money bill which is approved, at Lok Sabha first, which is approved at Lok Sabha first. कल से मैं आप लोगों को ये चीजें जब मैं भी आराम से स्क्रीन पे लिखूंगा और लिखवाऊंगा, आज के लिए तुम डिक्टेशन में लिख लो, कल से मैं आराम से मैं भी अपने स्क्रीन पे लिखूंगा, क्योंकि सब बहुत बेसिक्स है। आगे जब अपन प्रॉपर चैप्टर वन शुरू करेंगे तो सारी चीजें लिख लिख करके मैं आपको लिखाऊंगा। तो सर सेकंड पॉइंट आपने लिख लिया, कहां पे अप्रूव होगा। Third third point, after approval, after approval it goes for, after approval it goes for president's assent, president's assent, assent A double S E N T, assent मतलब प्रेसिडेंट का अप्रूवल के लिए जाता है। फिर full stop. Fourth point, once approved the bill becomes, once approved the bill becomes act, ठीक है, the bill becomes act. Point number five, last, it is then published, it is then published in the official, in the official gazette of India. Gazette का स्पेलिंग आप देख सकते हो, official gazette, G A Z E T T E. तुम देख सकते हो सर स्क्रीन पे ये आपका ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया है। ये अभी लोड नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पे कुछ एरर आ रहा है, पर आप देखोगे यहीं पे ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया के पेज में जाओगे ना, आप देखोगे हर सरकार, आज सर जरूरी थोड़ी ना है कि सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स काम कर रहे हैं, इसके अलावा ministry of railways, ministry of transport, हर कोई काम कर रहे हैं, उनका भी अलग अलग एक्ट है। सब लोग कहां पे अपलोड करेंगे? इस एक जगह पे आके अपलोड करेंगे। इनफैक्ट आपको एक बात बताएं, हमारे आई सी ए आई ने नया सिलेबस लाया था, नया सिलेबस लाने के लिए भी इनको एक्ट में अमेंडमेंट करना पड़ा था, उसके लिए इन्होंने बनाया था बिल, और वो बिल का एक्ट बनने के बाद उन्होंने यहीं पे डाला था, गैजेट ऑफ इंडिया में ही पब्लिश हुआ था। तो इतनी बड़ी बड़ी चीजें कहां से होती है? गैजेट ऑफ इंडिया से होती है। अरे समझ गए क्या? Yes sir. ये हो गया आपका एक्ट कैसे बनता है। अब सर मेरे को एक बात बताओगे क्या, ये देखो आपको स्क्रीन पे दिखेगा कि कंपनीज एक्ट भी क्या इसी सीक्वेंस में गया था। जी हां सर, देखो सबसे पहले ना बिल बना था दो हज़ार आठ के आसपास बिल बना था। लोकसभा में कब अप्रूव हुआ? थर्ड अगस्त दो हज़ार नौ। सर ये आपको याद करना है क्या हीरो? ये आपको याद करना है? नहीं सर। कब बना था ये? अगस्त दो हज़ार नौ में। उसके बाद राज्यसभा में गया अगस्त दो हज़ार तेरह में। सर कितने साल लग गए?
चार साल। I will tell you why, I will tell you why things have changed. Nowadays if an act has to be passed, Lok Sabha, Rajya Sabha और प्रेसिडेंट का असेंट। यहां पे देखो अगस्त दो हज़ार नौ में पास हुआ था लोकसभा में, और प्रेसिडेंट साहिबा ने कब साइन किया? अगस्त दो हज़ार तेरह में। मतलब करीबन चार से पांच साल लगे। सर आज के जमाने में सिर्फ एक महीने में मोदी जी की जो गवर्नमेंट है, it has the power कि एक महीने में वो क्या करते हैं, लोकसभा का अप्रूवल, उसी महीने राज्यसभा का अप्रूवल और उसी महीने प्रेसिडेंट का असेंट आ जाता है। That is how quick they move. You know, you have you heard of something called as insolvency bankruptcy code? Insolvency bankruptcy code एक ऐसा, सर ऐसे ऐसे एक्ट्स आए हैं ना जिन्होंने हाल फिलहाल में अपना बहुत सारी चीजें बदल दी, उसमें से एक था इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड। सर आप मानोगे नहीं, मई पांच को लोकसभा अप्रूव किया, मई सोलह उसी महीने उसी साल के ग्यारह दिन के अंदर राज्यसभा ने अप्रूव किया और अगले पांच दिन के अंदर प्रेसिडेंट का assent. In a span of just, कहां चार साल लगता था। दूसरी तरफ एक और एक्ट आया, ये आपने शायद सुना होगा, RERA, real estate regulation act. Sir ये जो रेरा एक्ट है, in a month of March, March का एक महीना, मार्च सिक्स्थ या सेवेंथ को वापस लोकसभा में अप्रूव हुआ, दस दिन के अंदर राज्यसभा, पांच दिन के अंदर president. That is how fast they have started moving, unlike the old times जब चार चार साल लग रहा है एक एक्ट बनने में। नहीं भैया, एक एक महीने में एक्ट बन रहे। तो तुम समझ रहे हो, जल्दी कर लो वरना और सिलेबस बढ़ जाना है। बोलेंगे भैया तुम आगे बढ़ रहे थे उतने में एक सिलेबस साइड से आ गया, अपने को नहीं चाहिए। पर सर ये देखो, इस तरीके से आपका कंपनीज एक्ट आया, ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को प्रेसिडेंट ने अप्रूव किया और इन्होंने ऑफिशियल गैजेट में कब डाला, थर्टीएथ अगस्त को। तो ये अप्लाई कब से होगा सर? थर्टीएथ अगस्त को नहीं, इन्होंने इसमें लिखा था कि ये जो एक्ट है ये मान लो अगर फर्स्ट सितंबर से अप्लाई होगा तो फर्स्ट सितंबर से अप्लाई होगा, जैसा उन्होंने यहां पे लिखा है। इस तरीके से क्या आया सर, इस तरीके से आपका कंपनीज एक्ट आया। पर मेरे को बताओ, कंपनीज एक्ट नया नया आया क्या, कि इसके पहले भी कुछ था? क्या था बोलो सर, बोलो ना, बोलो ना, क्या था कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह के पहले? कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स वो नया था कि उसके पहले भी कुछ था? Sir companies act nineteen fifty six के पहले था कंपनीज एक्ट नाइनटीन थर्टीन। सर वो था कि उसके पहले? बस इतना काफी है, कंपनीज एक्ट नाइनटीन थर्टीन से शुरू हुआ। पर सर क्या आप मेरे को बता सकते हो, ये आप लोगों का सीक्वेंस है, ठीक है, पहले कंपनीज एक्ट नाइनटीन थर्टीन था, फिर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स आया, फिर नाइनटीन फिर दो हज़ार तेरह आया। पर सर मेरे को एक बात बताओ, जब नाइनटीन फिफ्टी सिक्स था तो तुमको जरूरत क्या पड़ी नया वाला लाने की? आपका आज देखो फॉर एग्जाम्पल आपका इनकम टैक्स एक्ट वो नाइनटीन सिक्सटी वन था, अभी तक चल रहा है। आप देखो आपका G S T act, G S T act तो चलो इन्होंने तरोताजा लाया है, पर वो इतने साल पहले का उन्होंने चेंज किया अलग रीजन से। पर कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को इनको अपग्रेड करके एक नया एक्ट लाने की जरूरत क्या पड़ी सर? कुछ तो हुआ था दो हज़ार सात और आठ में, क्या हुआ था?
The one and the biggest corporate fraud happened in India, which is your Satyam scam, जहां पे क्या हुआ था, आठ हजार करोड़ रुपए का फ्रॉड हुआ था। सर अब सत्यम स्कैम में पूरा क्या हुआ था वो तो मैं आपको पूरा का पूरा शेयर नहीं कर पाऊंगा, वो हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है। एक घंटे का हम जो ब्रिज बैच लेते हैं उसमें मैंने शेयर करके यूट्यूब में अपलोडेड है, पर अभी के लिए एक बार मेरी बात समझो। सर जब सत्यम स्कैम हुआ ना तो उसमें क्रक्स क्या निकला, सत्यम का मालिक आया एक दिन सुबह और मालिक आकर के एक लेटर दिया। लेटर पढ़ने पे क्या लिखा था कि मैं आठ हजार करोड़ का फ्रॉड करके बैठा हूं कंपनी में, किसी तरीके से तुम में से कोई भी इस फ्रॉड को पकड़ नहीं पाए, तुम सब नालायक हो, पर मैं तुमको सामने से बताना चाहता हूं, तुम लोग कल को ढूंढोगे भी ना तो तुमको नहीं पता चलेगा, इसलिए मैं बता देता हूं कि रेवेन्यू मैंने इतना बढ़ा रखा है, प्रॉफिट मैंने इतना बढ़ा रखा है, कैश बैलेंस मैंने इतना एहसान करके गया वो हम पे। सर जब वो एहसान करके गया ना तब हमारा सेबी, एम सी ए और दो तीन और बड़े बड़े लोगों की छुपके मीटिंग हुई। बोली यार ये तो हमारे इतने रेप्यूटेशन पे इज्जत उड़ गई, हमने छह सौ छह सौ पेज का law बना रखा है, आठ सौ आठ सौ साल से चल रहा है, ये काम क्यों नहीं कर रहे? मतलब अगर वो मालिक सामने से आके नहीं बताता कि फ्रॉड है तो हमारा सिस्टम कैसे पकड़ता उसको? हम बोलते हैं ऑडिट करवाएंगे, इन्वेस्टिगेशन होगा, फलाना होगा, पर फ्रॉड पकड़ा क्यों नहीं हमारा सिस्टम? तब जब ये हुआ ना तो दो हज़ार अठारह दो हज़ार आठ में इनको अक्कल आई कि we need a new Companies Act. Before a new Satyam scam happens, we need a new Companies Act, जिसमें हमको बहुत सारे चेंजेस करने पड़ेंगे। सर क्या चेंजेस किए उन्होंने? एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट लाया इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का। क्या बोला मैंने? Independent director. Sir आज अगर रिलायंस इंडस्ट्री में तुम मुकेश अंबानी, अनिल अंबानी, नीता अंबानी, टीना अंबानी, आकाश अंबानी, ईशा अंबानी, अनंत अंबानी, ये लोग को बैठा दो और बोलो तुम लोग कंपनी चलाओ, तो क्या अगर ये लोग फ्रॉड करेंगे तो बाहर पता चलेगा? नहीं सर, क्योंकि इनके तो घर की बात हो गई ना, सारे लोग आपस में एक दूसरे का फायदा देख रहे हैं, कोई भी फ्रॉड आके नहीं बताएगा। पर सर मान लो इनके बीच में तुमने बैठा दिया रतन टाटा को और तुमने बोला सर आप इनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को ज्वाइन कर लो और आप बस मीटिंग अटेंड करना, आप बस ये देखना कि ये बड़े बड़े फालतू फालतू डिसीजन तो नहीं ले रहे। अगर तुमने ये कर दिया तो होगा क्या? अब रतन टाटा को घंटा फर्क नहीं पड़ता रिलायंस बढ़े या डूबे, वो है इंडिपेंडेंट। क्यों उनको सर क्या नीता अंबानी इंडिपेंडेंट है? तुम फील लेके मेरे को बताओ, क्या रिलायंस में नीता अंबानी इंडिपेंडेंट है? नहीं सर, हमको चाहिए एक सर हमको चाहिए एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर मतलब जिसका कंपनी से कोई लेना देना नहीं है। तो अब वो क्या करेगा सर, वो कंपनी में जितने भी फ्रॉड्स हो रहे हैं उनको ढूंढ करके निकालेगा। सुन रहे हो तुम मेरी बात? तो सर जब ये दो हज़ार आठ में ही चीजें हुई ना, तो हमने सत्यम स्कैम के बाद बहुत सारी चीजें सीखी। एक और कॉन्सेप्ट लाया सर हमने। आपको पता है ऑडिटर क्या होता है? सुना है कभी? सर गलत बोल रहे हो आप, ऑडिटर नहीं ऑडिट होता है, पेपर नंबर फाइव है हमारा। ऑडिटर क्या होता है? Have you heard what is an auditor? क्या होता है सर? कोई घर में सीए वगैरह है जो सीए प्रैक्टिस कर रहा है, सर्विस कर रहा है, ऑडिट में काम कर रहा है, क्या होता है एक ऑडिटर? सर जो ऑडिट करता है, किसका?
फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का। सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होता है? इतना तो balance sheet, P and L, cash flow, अरे वही जो टैली नहीं होता है, क्या क्या? बैलेंस शीट, पी एन एल और कैश फ्लो स्टेटमेंट। सर ये तीनों चीजें मिला के आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनती है। अब सर मैं कंपनी और तुम लोग क्या हो? Share holder. Share holder मतलब शेयर होल्डर मतलब जो कंपनी में पैसा लगा रखे। तो सर कंपनी में तुम लोग पैसा लगा रखे हो। अब मैं तुमको आके हर साल एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट देता हूं कि साहब आपकी कंपनी अच्छा काम की इस साल, इस साल सौ करोड़ का रेवेन्यू आया और बीस करोड़ का प्रॉफिट आया। तुम बोलोगे मैं कैसे मान लूं, मैं कैसे मानूं कि सौ करोड़ का ही रेवेन्यू था, दो सौ करोड़ नहीं था? मैं कैसे मानूं तूने सौ करोड़ नहीं चुराया? मैं कैसे मानूं कंपनी में कोई फ्रॉड नहीं हो रहा है? बोला ठीक है ठीक है मत मान, क्या चाहिए तेरे को? बोले सीए का सिग्नेचर, मेरे को एक चार्टर्ड अकाउंटेंट का सिग्नेचर चाहिए इस पे, और उसको लिखने के लिए बोल कि इसमें जो भी चीजें लिखी है सब कुछ सही है। तो मैं जाऊंगा एक सीए के पास, मैं बोलूंगा भाई इस पे साइन कर दे। वो ऐसे ही साइन कर देगा क्या सर? ऐसे ही साइन कर देगा क्या? नहीं, वो मांगेगा दो चीज, एक डॉक्यूमेंट्स और पैसा। वो इंपॉर्टेंट है भाई। वो बोलेगा डिग्री तेरा साइन करने के लिए लिया है मैंने, मेरे को चाहिए पैसा। तो वो फीस लेगा, सारे डॉक्यूमेंट्स लेगा, चेक करेगा और फिर वो साइन करेगा, और वो साइन करके बोलेगा इसमें सब कुछ सही है। तो वो अब जब मैं तुम्हारे पास लाके दूंगा ना, तुम मुंह बंद करके ले लोगे इसको। क्यों? इसमें एक सीए का सिग्नेचर आ गया है। अब सीए की सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट एक्सपर्टीज होती है, उसने साइन मार दिया ना, मजाल है कोई इस पे क्या उठा ले, सवाल उठा ले। सर ये क्या होता है? ऑडिटर, जो क्या करता है? ऑडिट करता है। अब मेरे को एक बात बताओ राजा सर, क्या सीए के अलावा सीएमए भी ऑडिट कर सकते हैं? सीए में ऑडिट कर सकते हैं? हां, फिर हम सीए क्यों कर रहे हैं, सीएमए ही कर लेते। सर सिर्फ सीए जो है, सीएस भी नहीं, सीए में भी नहीं, कौन? सिर्फ और सिर्फ एक सीए क्या कर सकता है? ऑडिट कर सकता है। अब सर जब सत्यम का स्कैम हुआ था ना, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी पता है? ऑडिटर का सिग्नेचर भी था, फिर कैसे गलत हो गया? सर आठ हजार करोड़ के फ्रॉड में अस्सी करोड़ ऑडिटर भी तो लिया था। आठ हजार करोड़ के फ्रॉड में अस्सी करोड़ ऑडिटर के घर में भी तो कैश में बिका है। अब भैया सीए है तो क्या हुआ, है तो इंसान ना, पैसा देख के तो बिक गया ना। अब वो कौन था सर, आपको पता है सत्यम का ऑडिटर कौन था? Big four, P W C, Price Water Cooper House जो है वो किसका ऑडिटर था? सत्यम का ऑडिटर था। और सरकार हिल गई जब उनको पता चला कि यार ऑडिटर अगर इतने बड़े फ्रॉड में साथ देने लगेगा, अगर एक सीए इतने बड़े फ्रॉड में साथ देने लगेगा, तो हम भरोसा करें तो किस पे करें? तो फिर उन्होंने पता लगाया ये सीए कितने में बिका, क्यों बिका। तो इनको बाद में पता चला कि भैया सीए जो है ना वो कंपनी के साथ रिलेशन बना चुका था, इसका डायरेक्टर और वो सीए, ये लोग साथ में डिनर पे जाते थे, इनकी फैमिली साथ में फार्म हाउस में घूमने जा रही है। इनको समझ में आया कि जब एक सीए बहुत जगह बहुत साल तक एक जगह काम करता है ना, तो वो घुल मिल जाता है, तो फिर वो ना बहुत आसानी से मना नहीं कर पाता है। तो इसलिए इन्होंने एक प्रोविजन लाया, क्या?
Rotation of auditor. बोले भैया अब हर कंपनी में पांच साल में या दस साल में ऑडिटर निकलो, नया ऑडिटर आएगा। जैसे सरकारी कंपनीज में होती है, आपको पता है अगर आपके घर के पास पास कोई ब्रांच है, आप देखोगे हर तीन साल में या हर पांच साल में वो ब्रांच का मैनेजर चेंज हो जाता है। क्यों? वरना वो बैंक ब्रांच का मैनेजर फ्रॉड करने लग जाएगा। वैसे ही इन्होंने प्रोविजन लाया कि अब क्या होगा, ऑडिटर भी चेंज होगा। क्यों होगा सर? ताकि ऑडिटर फ्रॉड ना कर पाए। और मान लो उसने अगर फ्रॉड किया है तो अगला ऑडिटर आके क्या करेगा, उसको हाईलाइट कर देगा। सर ये सब हमारी सीख कहां से मिली हमको? हमको हमारे सत्यम के फ्रॉड से मिली। तभी क्या बनाया गया, कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह। अरे समझे क्या? इस टाइमलाइन को प्लीज अपने नोट्स में बनाओ। Why a new Companies Act? Good. किसी ने, हसन ने कहा सर सी एस कर सकते हैं audit, but statutory audit only C A कर सकते हैं। Correct. Good that you know the difference between stat audit and internal audit. Sir ये लिखा टाइमलाइन आपने, पहला कंपनीज एक्ट नाइनटीन थर्टीन, दूसरा कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स और तीसरा कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह। और उसमें दो हज़ार आठ जो है वो क्या बनेगा आपका, Biggest fraud on corporate governance, biggest fraud of corporate governance. Sorry, online वाले लिख लिए तो डन का मैसेज दो। सर स्क्रीन कट हो रही है आज, आज सह लो बस। सर जैसे ये एक केस था ना सत्यम का, वैसे ही और बहुत सारे केस थे जिन केसेस को पढ़ के हमारा law बनता है। जैसे कि आपने सैलमन वर्सेस सैलमन सुना है सीए फाउंडेशन में, सर वैसे ही आपके और केस लॉस थे। सर क्या आपने Nestle Maggi versus state of U P का केस लॉ सुना है? सर सुना तो नहीं है पर फील जरूर किया होगा। याद है एक बार दो हज़ार पंद्रह सोलह के आसपास सब लोग मैगी खाना बंद कर दिए थे दो घंटे के लिए एक्टिंग का। याद है ऐसे हर दुकानों से मैगी बंद हो गया था, अचानक से मैगी हट गए, आलतू फालतू कप्पा नूडल्स वूडल्स आकर के बिक रहे थे। याद है तुमको ऐसा कुछ याद है कि ये गंदी चीजें तो याद ही रहती है ना कि मैगी नहीं मिलेगा, ऐसे कैसे नहीं मिलेगा? सर ये क्यों हुआ था? क्योंकि जब मैगी वाले कंपनी पे, जब मैगी वाले कंपनी पे आ, मैगी की कौन सी कंपनी है? नेस्ले। जब नेस्ले पे इन्होंने क्या किया, नेस्ले का जाके फूड इन्वेस्टिगेशन होता है, तो इन्होंने देखा मैगी में जो लीड का कंटेंट है, जो लीड का कंटेंट है वो इतना ज्यादा है कि वो ह्यूमन बॉडी डाइजेस्ट नहीं कर सकती, वो हमारे लिए क्या बनता जा रहा है, टॉक्सिक। तो जब उन्होंने, हाँ उसी की तरह, उसी की तरह क्या बनता जा रहा है, टॉक्सिक। पर सर ये जो लीड का कंटेंट है जो इतना टॉक्सिक है वो हमारा ह्यूमन बॉडी डाइजेस्ट नहीं कर सकता। तो सर क्या हुआ पता है, जो फूड एडमिनिस्ट्रेटर्स थे उन्होंने रातों रात मैगी को बैन कर दिया और बोला जितने भी दुकानों में मैगी है सबको वापस बुलाया गया और इन्होंने पूरे मैगी के बहुत बड़े स्टॉक को आग लगा दी, खत्म कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया। अब सर मैगी वालों को आया गुस्सा, क्योंकि अंदर इंटरनल टेस्ट तो मैगी की कंपनी भी करती है ना, नेस्ले भी करती है। अब सर ये लोग गए बॉम्बे हाईकोर्ट में और बॉम्बे हाईकोर्ट में इन्होंने अपना केस लड़ा और इन्होंने समझाया कि भैया हमारा देखो पूरा रिसर्च है, जितना लेड इसमें है उतना चलता है बॉडी को, बॉडी सह लेता है, कोई भी टॉक्सिक नहीं है। सर जब ये पूरा समझाया गया तो मैगी ये केस जीत गया। अब मैगी केस जीता ना तो किसने चलाया था, यूपी गवर्नमेंट ने। तो सर यूपी वाले सरकार को बोली तुमको इनको पूरी की पूरी डैमेजेस पे करनी पड़ेगी। सर ये जो केस लॉ है ना, ये केस लॉ क्या बनता है, इस केस लॉ में बहुत सारे ऐसे पॉइंटर्स बताए गए थे कि भैया नेस्ले एक कंपनी है, company is responsible for its act. Company आज अगर इतना बढ़िया प्रोडक्ट मार्केट में दे रही है तो ये कंपनी की भी जिम्मेदारी है कि लोगों की हेल्थ जो है सही रहनी चाहिए। उसमें इन्होंने कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में पढ़ा बताया। अब वो जो चीज बताई ना वो क्या बन जाता है, कॉर्पोरेट लॉ बन जाता है। इस तरीके से अलग अलग केस लॉज हैं। सर आपको पता है अयोध्या केस लॉ अभी जो बहुत लाइमलाइट में, आपको पता है ना, वो लैंड डिस्प्यूटेड था, जहां पे अयोध्या मंदिर बना है वो लैंड डिस्प्यूटेड था, बहुत साल तक केस चला है और फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने सेटल करने के लिए क्या बोला, ये जमीन दे दो तुम अयोध्या बनाने के लिए और उतनी ही उससे तीन गुना बड़ी जमीन क्या दे दो मस्जिद बनाने के लिए। तो ये जो केस लॉ बना इसमें कॉर्पोरेट का नहीं, पर इन्होंने बहुत सारी ऐसे बातें बताई जो हम लोगों के लिए लॉ बन जाता है। तो इसलिए corporate law is a bigger word and उसके नीचे एक्ट रूल्स के साथ साथ एक और चीज आती है केस लॉ, जहां आपने लिखा था ना act plus rule plus notification plus circular, एक और प्लस मारो और वहां पे लिखो केस लॉस। ओ बाप रे, इतने पेज पलटा रहे हो जैसे अठारह बीस लिख दिए हो, प्लस केस लॉज। अब सर चलो आपको बहुत इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं। Have you heard about Byju's? क्या है? डूबता हुआ सूरज है। क्या है? डूबता हुआ सूरज। Sir is Byju's a company? Yes, it is a company. But sir what is what is this कि जो दो साल पहले कोई इतना एक्स्ट्राऑर्डिनरी परफॉर्म कर रहा था, आज वो एकदम ही नहीं चल रहा है। मैं बाईजूस की बात कर रहा हूं, हाँ अभी भी मैं बाईजूस की बात कर रहा हूं, तुम लोग कुछ अलग नहीं लेना। सर इतना सा काट के बोलोगे सर ऐसा बोल रहे थे किसी के बारे में। सुनो, क्या हुआ ऐसा कि बाईजूस दो साल में खत्म हो गई? तुमने कभी सुना है? तुमने अभी न्यूज में सिर्फ इतना ही पढ़ा होगा, Instagram में स्क्रॉल करते करते देखा होगा कि बाईजूस के तो लग गए, पर क्यों लग गए, क्या आपने सोचा है कभी? सर एज अ कंपनी अगर आप देखोगे आज लोग क्या कहते हैं कि बाईजूस की journey from moon to ground, कहां से आपके मून से लेके जमीन तक आया। सर इसकी वैल्यूएशन एक बार देखो, पिछले दो साल में, दो साल पहले उसकी वैल्यूएशन थी one point six five lakh crore और दो साल में क्या हो गई, सोलह सौ पचास करोड़। मतलब सर ये जर्नी दो साल में कैसे तय होती है? सर क्या मैं आपको एक बात बोलूं that Byju's is an edtech company? क्या आप ये बात सह लोगे? क्या बोला मैंने? Edtech company. Edtech मतलब क्या? एडटेक मतलब क्या? एड मतलब एजुकेशन और टेक मतलब टेक्नोलॉजी, मतलब जो टेक्नोलॉजी से क्या करता है, एजुकेशन प्रोवाइड करता है। सर अगर आप एक एडटेक कंपनी हो तो आपका फोकस किस पे होना चाहिए? एड और टेक पे। अपना एजुकेशन का क्वालिटी बढ़ाओ, अपने टेक्नोलॉजी की क्वालिटी बढ़ाओ, नेचुरली तुम ग्रो करोगे। पर सर बायजूस ने फोकस किधर किया पता है? सेल्स पे। उसने बैठाए भयंकर सारे सेल्समैन और सबको दे दिया अनरियलिस्टिक टारगेट। बोले तुम ग्राउंड लेवल पे घर जा जाके जो लगे साम दाम दंड भेद तुम करके क्या करो, लेक्चर्स बेचो। हमारा इलेवेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड सब के घर में होना चाहिए। सर इतना प्रेशराइज किया, इतना प्रेशराइज किया कि जो वहां का एम्प्लॉइज का मोटिवेशन था ना पूरा खत्म हो गया था। खाली प्रेशर आता था, इतना बेचोगे इतना कमाओगे, इतना बेचोगे इतना कमाओगे। सर जब इतना प्रेशराइज किया तो नेचुरली बहुत सारे एम्प्लॉइज अच्छे अच्छे बायजूस को छोड़ के जाने लगे। उसके अलावा सर बायजूस ने और भी ज्यादा चीजें करी, जैसे कि सबसे पहला, पिछले बारह साल से बायजूस ने एक साल भी प्रॉफिट नहीं दिखाया। आज तुम स्टार्टअप हो, आज तुम कुछ नया कर रहे हो, सही है, पर भाई प्रॉफिट तो होना चाहिए कंपनी में। कंपनी सर कंपनी बनती क्यों है? या तो प्रॉफिट के लिए या not for profit के लिए। पर तुम अगर not for profit के लिए बन रहे हो, मतलब एन जी ओ वगैरह टाइप का, तो तो अलग चीज है, पर प्रॉफिट के लिए बने हो, प्रॉफिट तो दिखाओ। सर पिछले साल बायजूस का लॉस कितना था, गेस करो, करोड़ों में था, एक नंबर गेस करो। किसी ने कहा सेवन थाउजेंड, सर आठ हजार पांच सौ करोड़ का लॉस था। मतलब एक साल में बायजूस आठ हजार पांच सौ करोड़ खर्च कर रहा है कंपनी चलाने के लिए, कमा कुछ भी। ऐसे कंपनी चलती क्या सर? एक दो साल तो भी चलती, शुरू में एक दो साल चलता है, पर आप बारह साल से इस तरीके की चीजें करोगे तो कंपनी नहीं चलेगी। सर दूसरा, सर इन्होंने ऑडिटर से पंगा लिया। ऑडिटर कौन था बायजूस का? डेलॉइट। सर डेलॉइट से पंगा लिया, क्या पता है इन्होंने एक एक आर्टिकल में ऐसा लिखा हुआ था कि इन्होंने डेलॉइट को समझाने की कोशिश करी कि भैया गलत है पर तू साइन कर दे। क्या बोला उन्होंने कि गलत है पर तू साइन कर दे। इतना धीरे से बोला कि डेलॉइट को सुनाई दिया, अच्छा रिजाइन कर दे, हाँ ठीक है, उसने रिजाइन कर दिया। डेलॉइट ने बोला मैं बायजूस के इधर काम नहीं करेगा। सर जब ऑडिटर ने रिजाइन किया ना, कभी भी किसी कंपनी के लिए न्यूज आ जाए that the auditor of this company resign, share market तोड़ देता है उस कंपनी को। क्यों? क्योंकि सर सत्यम स्कैम हुआ था, उसके पहले बहुत सारे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स रिजाइन किए थे, और अभी कोई भी बड़ा फ्रॉड होता है, नीरव मोदी का फाइव स्टार फ्रॉड हुआ था, उसके पहले ऑडिटर ने रिजाइन कर दिया था। सर जब ऑडिटर रिजाइन करते हैं ना, इसका एक ही मतलब है कि या तो ऑडिटर को नहीं करना काम क्योंकि उसको बहुत सारे काम है, या फिर कंपनी में कोई फ्रॉड है। और जब यहां पे ऑडिटर ने रिजाइन किया तो सबकी नजर आ गई बायजूस पे कि क्या चल रहा है, और फिर इनको समझ आया ये कंपनी अब उठ नहीं सकती। सर तीसरा इशू आपको पता है, दो साल पहले आपने I P L matches वगैरह देखे होंगे, तो हमारे इंडियन क्रिकेट टीम के जर्सी में ओप्पो के जगह आ गया था बायजूस।
अरे मजाक होता है वो खरीदना। तुम्हारी इंडियन क्रिकेट टीम पूरी की पूरी ओप्पो के जगह क्या पहन के घूम रही है, बाईजूस का वो पे। तो जोश जोश में उसने खरीद तो लिया, पर जब पेमेंट की बात आई तो हाथ खड़े कर दिए, बोले पैसे ये थोड़ी देने थे, हमारी बात हुई थी कि आप हमारा टी शर्ट पहनाओगे, हो गई बात, पैसे की कहां बात हुई थी। तो सर जब ये बात हुई तो बी सी सी आई ने ऐसा रगड़ा ना बाईजूस को कोर्ट में कि उसका जितना भी टॉप मैनेजमेंट था किधर बैठा रहता था, कचहरी में। बोले नहीं साहब हमने नहीं किया, पैसे दे दो, नहीं साहब हमारे पास नहीं है। सर जब आपकी आप अपनी कंपनी छोड़ के पूरा समय कोर्ट पे बिता रहे हो तो कंपनी कैसे चलेगी भाई, कंपनी तो डूबेगी ही ना। तो इसीलिए Byju's despite being a company, what did it happen, it went down. So it is not necessary that if you are building a company or a building a company it has to grow, you have to run the company. तुमको क्या करना पड़ता है, कंपनी को चलाना पड़ता है। क्यों? Because company is an artificial person. Sir artificial की नेचुरल? नेचुरल ना। Company is a natural person, we all are artificial person. तो वैसे बैठे क्यों हो? हो ना नेचुरल, ऐसे हिल नहीं, पूछ नहीं। Sir we are all natural person, company is an artificial, मतलब company is an artificial person मतलब क्या, उसका नहीं है। अरे तुमने नहीं पढ़ा क्या? अरे it has no ears to listen, no eyes to, कहां से आए हो रे तुम लोग? भैया उसका उसकी कान नहीं है सुनने के लिए, आंखें नहीं है देखने के लिए, मुंह नहीं है बोलने के लिए, दिमाग नहीं है सोचने के लिए। ये मेरा मतलब था। Company is an artificial company is an artificial person का ये मतलब है कि भैया वो दिमाग अपना नहीं लगा सकता, तो उसको चलाने के लिए क्या चाहिए, बैक एंड पे बहुत सारे लोग चाहिए जो कंपनी को क्या करते हैं, चलाते हैं। सर समझ गए तुम मेरी बात, समझ गए क्या? ये तुमको नेस्ले का वगैरह का ये सब नहीं लिखा रहा हूं मैं, तुमने बिल्स वगैरह का लिख लिया, उसके बाद तुमने ये सब की जरूरत नहीं है, बाकी सब लिख लिया। चलो sir let's go to the last five ten minutes of this session, ठीक है। I want your basics to be very clear so that from tomorrow onwards अगर मैं बोलूं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, तुमको ऐसा अब्बा जब्बा डब्बा सुनाई ना दे। सर मेरे को बताओ, कंपनी चलाने के लिए बहुत सारे लोग लगते हैं। अभी जो सेशन हम लोग करने वाले हैं that is know your company. K Y C सुना है ना आपने? क्या फुल फॉर्म होता है के वाई सी का? Know your company, know your customer. इधर इधर अलग है, इधर नो your company. Sir एक कंपनी चलाने के लिए ना, आओ, सबसे प्यारी कंपनी कौन सी है इंडिया की बताओ? टाटा प्यारी है। और सबसे अच्छी मतलब मार्केट कैप में सबसे अच्छी अडानी, पर हम देखेंगे रिलायंस। क्यों? एक ही कारण है भाई, बता दूं, एक ही कारण बता दूं तुमको, ब्लर में बताऊं, तुमको जो भी दिख रहा है, मेरा मैं दिखाने का मतलब था आर्ट, ये एक पेंटिंग है। मेरे को पता है तुम बहुत देर से तुम्हारा मन कर रहा है अब एच डी आएगा, अब एच डी आएगा, लोड हो रहा है, अब क्लीन होगा, अब अच्छे। भैया ये आर्ट है, ये पेंट है, और मेरा पेंट में इंटरेस्ट है करके मेरा रिलायंस में इंटरेस्ट है, इसलिए मैं तुमको क्या लगा एक ही जगह है जहां तुमको नहीं देखना चाहिए भाई अगर तुमको भारत में रहना है। तुम्हारे घर की वाईफाई से लेके बिजली से लेकर के पानी तक किसका आता? इनके पति परमेश्वर जी का। तो इधर नजर डालने का नहीं। अब सर मेरे को बताओ, ये है आपकी Reliance. Reliance in itself is a very is my favourite company. Why why sir Reliance का एक बार रेवेन्यू गेस करो एक साल का। हाँ आप गेस करो, ऐसा करके देखेगा तो दिख जाएगा ना। सर रिलायंस का एक साल का रेवेन्यू गेस करो, nine lakh seventy four thousand eight sixty four. हाँ सर इतना क्या होता है, इतना तो मेरे घर में आ जाता है सैलरी। ये करोड़ में है राजा। यहां पे ये लोग बहुत ज्यादा, इन लोगों को ज्यादा इज्जत इनको बताना नहीं पड़ता, छुपा के लिखा इन्होंने कि रुपीज इन करोड़। पर कितना सर, अगर आप देखोगे financial year twenty two twenty three तो ये नौ लाख करोड़ की कंपनी है भाई। दस लाख बोल लो, बोल लो भाई, इतने बड़े फिगर में राउंड ऑफ में दस लाख हो ही जाता है। दस लाख करोड़ की कंपनी है। हमारे पास दस लाख रुपए, जब आर्टिकलशिप तुम अठारह साल तक करोगे तो उसके बाद दस लाख उधार लेने के बाद तुम्हारे पास दस लाख बचेंगे। आर्टिकलशिप में कुछ नहीं बचते भाई, अठारह साल कर लो, बीस लाख का, बीस साल कर लो, तो तुमको दस लाख उधार लेने के बाद बचेंगे। अब ये क्या दस लाख करोड़, सर ये तो टर्नओवर है, प्रॉफिट। इसी के बाजू में देखो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, मतलब टैक्स भरने के बाद इनके पास तिहत्तर हज़ार करोड़ का प्रॉफिट बचता है। सर ये एक साल का है, ठीक है। ये तो अब तुमको समझ आया उनका बड़ा बेटा क्यों मोटा है? वो खाएगा, तुम्हारा क्या जा रहा है? वो स्विगी पूरा खा जाएगा, तुम्हारा क्या जा रहा है? पैसे देख रहे हो तुम, ये एक साल का कंपनी पैसा कमा रही है, तो क्यों ना भाई मेरे घर में अगर मेरी रिलायंस की कंपनी होती, मैं कसम बारह बारह घंटे सोता और उसके बाद उठ के आठ घंटा खाता। अपने को मेहनत मेहनत करने का शौक नहीं है भाई, मजबूरी है अपनी, ठीक है। तुमको पैशन ठीक है पर मजबूरी भी है। तो सर ये अगर इतनी बड़ी कंपनी होती तो मैं तो सीधा तीन जनरेशन बाद देखता, हाँ कोई है क्या, हाँ पैसे बचे सिर्फ, ठीक है आगे बढ़ लो। सर ये क्या हो गया, सत्तर हजार करोड़ का प्रॉफिट हो गया। अब दोस्तों मेरी बात ध्यान से सुनना, कौन? मुक्कू भाई, अपने मुक्कू भाई, ठीक है सर। <laughs> ये फोटो बहुत वायरल हुआ था, ये फोटो बहुत वायरल हुआ था जब I P L के मैच के बाद ऐसे हरभजन सिंह ने ऐसे नीता अंबानी को उठा लिया था, तो उसके बाजू में ये फोटो बहुत वायरल हुआ था। तब से ये अपने इसमें भी यूज कर रहे हैं एनुअल रिपोर्ट में। पर मैं आपको किसी से मिलाना चाहता हूं सर। चलो जी स्टूडेंट्स अब इनसे मिलो जी, घर के मुखिया ससुर जी? कोई ससुर नहीं है भाई। सुनो सर, ये क्या है? ये आपकी लीडरशिप है। ये लीडरशिप मतलब यहां पे देखोगे आप एक दो ऐसे करके कुछ चौदह लोग हैं। ये लोग क्या करते हैं? कंपनी को चलाते हैं। सर ये लोगों को हम क्या कहते हैं? इनको हम कहते हैं board of directors. Board of directors. Sir क्या आप मेरे को बता सकते हो डायरेक्टर्स और शेयर होल्डर में फर्क क्या होते हैं? If I ask you what is the difference between directors and share holders, sir सबसे पहले बताओ शेयर होल्डर कौन होते हैं? सर शेयर होल्डर वो होते हैं जो कंपनी में शेयर्स होल्ड करते हैं। वाह सर क्या समझाए, यही समझने के लिए तो हमने क्लास लगाई। शेयर होल्डर मतलब क्या? जो शेयर्स होल्ड करते हैं, और डायरेक्टर मतलब क्या? जो डायरेक्ट करते हैं, बस। अरे ओ शेयर होल्डर मतलब क्या सर? जो लोग कंपनी में पैसा लगाते हैं। अब सर आप अगर आज रिलायंस में पच्चीस सौ रुपए डालोगे तो आप भी रिलायंस के क्या बन सकते हो? शेयर होल्डर बन सकते हो। सर शेयर होल्डर मतलब क्या? मैं हिंदी में बोलूं मालिक। मालिक सर तुम्हारे पास एक शेयर हो, एक करोड़ शेयर हो, तुम क्या रिलायंस के मालिक? हम क्यों इतने ठाट बाट में घूमते? दो शेयर है मेरे पास, किसी को बताना मत, मैं रिलायंस का मालिक, चलता फिरता। अब सर ये तो हो गए शेयर होल्डर, पर इनको ये जो कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्री, ये शेयर होल्डर्स नहीं चलाते, चलाने के लिए इन्होंने एक लोग को अपॉइंट किया है जिसका नाम है डायरेक्टर्स। क्या आप मेरे को बता सकते हो डायरेक्टर्स कौन होते हैं और क्यों होते हैं? सबसे पहले तो मेरे को बताओ डायरेक्टर्स काम क्या करते हैं सर? मैडम क्या करते हैं डायरेक्टर्स? डायरेक्टर्स चलाते हैं कंपनी, कंपनी को मैनेज करते हैं। मेरे को एक बात बताओ सर, शेयर होल्डर खुद क्यों नहीं मैनेज कर लेते? आज डायरेक्टर्स की जरूरत क्या है? मेरे को एक बात बताओ, मालिक से ज्यादा अच्छा कोई अपना काम कर सकता है क्या? क्या स्टाफ तुम्हारा वैसा काम करता है क्या जैसा मालिक कर सकता है? नहीं। पर यहां पे क्यों इन्होंने मालिक को अलग कर दिया और डायरेक्टर्स को बोला तू कंपनी चला? क्योंकि सर फर्क बस इतना है, ये रिलायंस में शेयर होल्डर्स थोड़े कम हैं, छत्तीस लाख शेयर होल्डर्स हैं इनके। अगर छत्तीस लाख लोग मिलके कंपनी चलाने लग गए ना तो फिर चल रखी है कंपनी। सर छत्तीस लाख लोग जो है, एक तो नंबर में बहुत ज्यादा होते हैं, दूसरा भाई हर शेयर होल्डर एजुकेटेड थोड़ी होता है, हर शेयर होल्डर जो है वो पोटेंशियल थोड़ी होता है उसका कंपनी चलाने का, हर कोई कंपनी थोड़ी चला सकता है। तो हमने बोला शेयर होल्डर नहीं चला सकता, तो कंपनी चलाने के लिए हमको कुछ ऐसे दस से पंद्रह दिग्गज लोग चाहिए जो कंपनी को चला सके। तो हमने क्या बनाया? डायरेक्टर्स बनाया। अब देखो सर इसके डायरेक्टर में कितने लोग हैं? दो दो करके आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह थे, कम हो गया इस बार, पर कितने सर? तेरह। पहले मुकेश अंबानी जी, दूसरे ओरिजिनल है क्या फोटो? तेरे को बड़ा पता है नहीं है सर, तू बड़ा करीब से देखा। हाँ हमारे तो घर आते रहती है, कल ही आई थी लंच पे। नहीं सर ओरिजिनल नहीं है, ओरिजिनल है भाई। कौन है ये? नीता अंबानी। सर ये दोनों हो गए। उसके बाद आप देखो डायरेक्टर्स अलग अलग हैं। His excellency Yasir Othman H L, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है भाई। देखो क्या लिखा है, independent director. Sir what is independent director? मतलब लेजिट तुमको नाम से भी समझ आ रहा होगा इसका कोई कंपनी से लेना देना नहीं है। सर इसका कहीं तो भी सऊदी अरेबिया में कुआं होगा तेल का, इसको घंटा फर्क नहीं पड़ता एक करोड़ दो करोड़ दस करोड़ से। ये क्या है, सिर्फ कंपनी में बैठा है कि कल को कोई भी कलेश हो तो मेरे को पहले बाहर जाके चुगली करनी है, मैं जाऊंगा बाहर जाके चुगली करके बता दूंगा कंपनी में कलेश हो रहा है, लाइमलाइट पूरा न्यूज में। बेचारा अच्छा इसका नाम भी पूरा नहीं आएगा न्यूज में। सोचो मनी कंट्रोल के टाइटल में आया कि इसने आके कोई न्यूज रिवील किया, वो तो आ, इन शॉर्ट्स का तो सोचो भाई, साठ में तो उनको न्यूज खत्म करना होता है, आठ तो यहां पे नाम के लग गए। तो वो इसीलिए बोलते हैं his excellency, ठीक है, बोले his excellency जो बड़े लोग हैं उन लोगों का न्यूज आएगा। पर सर ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है, मतलब इसका कंपनी से कोई लेना देना नहीं है। पर मुकेश अंबानी के नाम के नीचे क्या लिखा है सर? मैं आपसे एक बात बता दूं भैया, तुमको लग रहा होगा ये सब मस्ती मजाक है, कुछ नहीं। कल को जब आओगे ना क्लास में तो मैं तुम्हारे नोट्स खुलवाऊंगा और मैं तुमको लिखो, बोलूंगा लिखो section two clause fifty one key managerial person, it includes managing director, C E O, C F O and whole time director, executive director. तुम बोलोगे क्या है सर ये सब? अभी वही बता रहा हूं। तो हम लोग इसको पूरा का पूरा कल रिलेट कर देंगे अपने law से। अभी सारी चीजें बस हल्के में समझ लो। सर क्या कहा मैंने, ये जो है मुकेश अंबानी चेयरमैन है और मैनेजिंग डायरेक्टर है। सर तुमको पता है बहुत इंटरेस्टिंग चीज ये हुई थी कि चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर जनरली दो अलग अलग कुर्सी है। सर ये चेयरमैन की कुर्सी और ये मैनेजिंग डायरेक्टर की कुर्सी, अब कायदे से दोनों में अलग अलग जन को बैठना चाहिए, अनलेस तुम अनंत अंबानी हो, तुम्हारे पास ऑप्शन नहीं बचेगा। पर अनंत ओल्ड वाला, अनंत था कि आकाश था? आकाश था क्या? मैं तो क्या, सुनो मेरी बात सर, मैंने क्या कहा, प्लीज मेरी बात सुनना सर। अनंत अंबानी हो या आकाश अंबानी हो, प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना सर। हमने पहले बोला था कि चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर की कुर्सी अलग अलग है, दो अलग अलग लोग को बैठना चाहिए। मुकेश अंबानी और ऐसे बहुत सारे लोग थे जो क्या करते थे, दोनों मैनेजिंग डायरेक्टर भी थे और चेयरमैन भी थे। अब सर एक दिन law आया, दो हज़ार चौदह की बात है, कि अब से हर लिस्टेड कंपनी में चेयरमैन अलग, मैनेजिंग डायरेक्टर अलग। अंबानी जी का लेटर गया एम सी ए को, बोले मेरे कंपनी में मैं चेयरमैन रहूंगा, मैं मैनेजिंग डायरेक्टर रहूंगा। तो उसने फिर अगले छह महीने बाद अमेंडमेंट आया, अब से लिस्टेड कंपनी एक्सेप्ट इतने बड़े लिस्टेड कंपनी को छोड़ के बाकी सारे लिस्टेड कंपनी में एक चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर। तुमको लग रहा है तुम मोदी जी के राज में रह रहे हो, तुम मोदी के राज में नहीं, अंबानी जी के राज में रह रहे हो। सर ये law मेकर है, निर्मला सीतारमन जी का तो बस नाम है, काम इनका है। तुमको पता है टैक्स बनाने वाले कौन है? ये भाई साहब है, मानो या नहीं मानो। क्यों सर? सर कंपनी सत्तर सत्तर हजार करोड़ का प्रॉफिट कर रही है ना, आज से दस साल, आज से बीस साल पहले कंपनी पांच छह हजार करोड़ का प्रॉफिट कर रही है। टैक्स रेट कितना होता है? Thirty percent. तो पांच हजार करोड़ के पीछे कितना टैक्स जाना चाहिए?
पंद्रह सौ करोड़, पंद्रह करोड़ नहीं देते थे टैक्स में। इतने सारे लूपहोल्स निकालते थे कि ये लोग लूपहोल निकाले जा रहे हैं, उसको भरने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट law बनाया जा रहा है, फिर लूपहोल निकाला, law बना। पहले इतनी सी हुई करती थी किताब, ये देखो इतनी सी, अब देखो टैक्स की किताब। क्यों भाई साहब हमारे तो सर हम जबरदस्ती बाकी लोगों को बदनाम करते हैं। पर सर मैं आपको क्या समझा रहा हूं, ये चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर है, उसके बावजूद में मैडम के एक शब्द लिखा है नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। ठीक है सर, थोड़ा और नीचे देखते हैं, ये भी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है, ये भी इंडिपेंडेंट, ये भी इंडिपेंडेंट, ये भी इंडिपेंडेंट। अबे काम करने वाले लोग देखने वाले ज्यादा हैं। हाँ सर ये देखो निखिल आर मेसवानी, यहां क्या लिखा है? एग्जीक्यूटिव। सर नीता अंबानी के बाजू में क्या लिखा है? Non executive. Sir तो एग्जीक्यूटिव और नॉन एग्जीक्यूटिव में फर्क क्या है? सर जो मालिक की बीवी है वो नॉन एग्जीक्यूटिव, जो नहीं है वो बाकी एग्जीक्यूटिव। अरे law बनाओ मत, जो है वो समझो। मेरे को बताओ एग्जीक्यूटिव और नॉन एग्जीक्यूटिव का फर्क क्या होता है? सर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मतलब, जैसे मैं तुमको शुरू से समझा रहा हूं, शेयर होल्डर मतलब जो शेयर होल्ड करता है, वैसे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मतलब जो जो एग्जीक्यूट करता है। सर आपको पता है ना कंपनी में काम होता है, तो कंपनी में काम करने के लिए ना दो तरह के लोग होते हैं। जब आप डायरेक्टर्स की बात करो ना तो डायरेक्टर्स दो तरह के होते हैं, एक होता है एग्जीक्यूटिव और एक होता है non executive. Sir executive director, तुम जब मेरे को लिखते हुए देख रहे हो ना, मेरे को बड़ा मजा आ रहा है, क्योंकि तुम कितने प्यारे हो यार। मेरा एग्जाम है, मैं पढ़ाई कर रहा हूं और तुम इतने आराम से आके मेरे को देख रहे हो कि सर कितना अच्छा पढ़ रहे हो सर आप, हम अपना कीमती समय निकाल के आपको देखने आए हैं, पढ़ाई थोड़ी करने आए हैं। ऐसे नहीं लिख लो, बोले जब बोलेगा तब लिखेंगे, अभी डेमो है, फीस भी नहीं भरी है, जब बोलेगा तब देखेंगे। भैया एक एग्जीक्यूटिव है, दूसरा नॉन एग्जीक्यूटिव है। सर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मतलब, तो बोलने के बाद भी ना आखिरी तक किसी को समझ नहीं आता ना पड़ रहा है। अच्छा लिखना है, सीधा बोलो ना सर लिखना है। सर क्या लिखा है? एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और non executive. Sir executive director में कौन आता है पता है? आपके जो मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होते हैं, जो आपके होल टाइम डायरेक्टर होते हैं ये आपके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स होते हैं। सर ये लोगों का काम क्या है पता है? ये लोग कंपनी में लेजिट आके काम करते हैं। सर मैनेजिंग डायरेक्टर ये रोज कंपनी में आता है, देखता है कंपनी में क्या चल रहा है, बिक्री कैसा है, कमाई कैसी है, क्या है, रोज रोज क्या करता है, मैनेज करता है, काम को एग्जीक्यूट करता है, इसलिए उसको बोलते हैं executive director. Sir non executive director मतलब जो रोज रोज के काम में इंटरफियर नहीं करते, वो जाके ये नहीं बताते इस साल बोनस कितना देंगे, इस साल क्या करेंगे, कुछ नहीं। उनका काम है सिर्फ बैठ के देखना। जैसे कि independent director. Sir independent director क्या होता है? नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होता है। तो नॉन एग्जीक्यूटिव मतलब जो काम नहीं करता है। सर मेरी बात समझे क्या आप? इसके नीचे एक लाइन लिखो, पहले तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को आप ब्रैकेट में डाल दो I D, ठीक है, लिखो लास्ट में एक line, all I Ds, all I Ds are N E Ds. N E Ds मतलब नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, जो ऊपर लिखा है N E D, non executive director. But but आगे का सेंटेंस बनाओ सर, वो अक्षय कुमार वाला करो। All all N E Ds are not independent director. All N E Ds are not independent director. मतलब सर नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर में लिख लिया आपने सर, मतलब नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर में और भी लोग आते हैं, जैसे कि इसी के नीचे लिख लो nominee director, nominee director. Sir क्या होता है नॉमिनी डायरेक्टर वगैरह वो छोड़ दो, पर अभी के लिए ये समझो कि भैया इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नाम की कोई चीज होती है, नॉन एग्जीक्यूटिव कुछ होता है, एग्जीक्यूटिव कुछ होता है। सर आज अगर कोई पूछे आपको एग्जीक्यूटिव मतलब क्या, मतलब जो एग्जीक्यूट करता है, जो मैं, मैं जो लैंग्वेज बोल रहा हूं सुनो, जो कंपनी के डे टू डे अफेयर्स में, कौन से अफेयर्स में, वो वाला नहीं, कंपनी के अफेयर्स, कंपनी का अफेयर मैं बोला था ना company is an artificial person, उसका नहीं है दिल अफेयर करने के लिए, ठीक है। तो सर कंपनी के अफेयर्स का यानी कि क्या, डे टू डे अफेयर्स, जो रोज की रोज का काम है उसमें इंटरफियर करने वाला कौन, एग्जीक्यूटिव, और नहीं करने वाला कौन, नॉन एग्जीक्यूटिव। तो अगर आप देखोगे सर नीता अंबानी काम करेगी ये, अभी इनको जरूरत है क्या? अभी मैंने बोला ना इतना पैसा होता तो क्या करते, नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनते। नॉन एग्जीक्यूटिव मतलब मैं काम करूंगी नहीं, मैं करवाऊंगी। कौन करेगा सर काम? ये देखो निखिल आर मेशवानी सर, ये कौन, हीतल आर मेशवानी, ये दोनों भाई हैं, ये दोनों मिलकर कंपनी चलाते हैं, निखिल और हीतल मेशवानी। और सर उसके अलावा देखो ये भी Shri P M S Prasad executive director. Sir अब आप समझो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मतलब काम करने वाले लोग। सर एक लॉजिकली सोच के बताओ, सैलरी किसकी ज्यादा होगी, एग्जीक्यूटिव की नॉन एग्जीक्यूटिव? आपने कहा नॉन एग्जीक्यूटिव, क्यों? नीता अंबानी को देख के कहा ना भाई। Company is a separate legal entity, to feel मत ले कि अंबानी जी की कंपनी है तो नीता अंबानी को तू मत ले फील, तू ये बता तू ये बता कि कंपनी नीता अंबानी को ज्यादा क्यों देगी, काम कौन करके दे रहा है ज्यादा? हाँ सर काम एग्जीक्यूटिव करके दे रहा है, तो सबसे ज्यादा सैलरी एग्जीक्यूटिव को मिलती है। फर्क कितना होता है पता है? अगर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को अस्सी मिल रहे हैं तो नॉन एग्जीक्यूटिव को आठ मिलेंगे, इतना फर्क। अस्सी क्या सर, हजार? माना तुम फाउंडेशन पढ़ के आए हो, लेकिन मैं तुमको लाख का करोड़ करवा भी लेता, पर हजार का करोड़ मैं करवा भी नहीं पा रहा हूं भाई। पर अस्सी करोड़ अगर किसको, कितने जन्म का सर, एक साल का, एक साल का। सही में निखिल मेशवानी को अस्सी करोड़ मिलते हैं, हितल मेशवानी को सत्तर करोड़ मिलते हैं। तो अगर इनको अस्सी और सत्तर करोड़ मिलते हैं तो सामने नॉन एग्जीक्यूटिव नॉन एग्जीक्यूटिव को दो या पांच करोड़ ही मिलते हैं, उससे ज्यादा नहीं मिलते। क्यों? क्योंकि बैठे रहो, तुम दिन का काम तो नहीं कर रहे हो, तो तुमको बैठने के इससे ज्यादा पैसे नहीं दे सकते। अरे समझे क्या? Yes sir. अब तुमको पता है बाय the way, ये तो जो था ना ये रिपोर्ट, ये financial year twenty two twenty three का था। इस साल नीता अंबानी हट गई है, बदले में तीन कैंडिडेट आए हैं, ईशा अंबानी, अनंत अंबानी, आकाश अंबानी। वो तीनों को कंपनी के, नेचुरल सी बात है ना, मेरे पापा का बिजनेस मैं संभालूंगा ना। हाँ, तुम कितना भी सेपरेट लीगल एंटिटी कर लो, तुम कितना भी कुछ कर लो, मेरे पापा का बिजनेस मैं ही संभालूंगा। तो सर तीन लोग कौन आ गए? ईशा अंबानी, नीता ईशा अंबानी, आकाश अंबानी और अनंत अंबानी। अब वो बोर्ड के हिस्से हो गए, मतलब अब उनको भी क्या जाएगा, घर बैठे बैठे सैलरी, मतलब स्विगी में अभी कूपन की जरूरत नहीं है। ठीक है सर, समझ गए। अब ये क्या हो गया, ये आप लोगों का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, नॉन एग्जीक्यूटिव, तुमने वो चार्ट बना लिया, स्प्लिट बना लिया। ठीक है सर। सर क्या आप समझ गए? अपने पास पांच मिनट है, बस हो गया। सर क्या आप समझ गए डायरेक्टर्स क्या होते हैं? Directors is someone who runs runs the company. Sir आपको पता है डायरेक्टर को एक नंबर मिलता है जिसको हम कहते हैं डिल, जिसको हम कहते हैं डिल। डिन बोल रहा हूं, देखो क्या सुनाई दे रहा है, डिन। डिन का फुल फॉर्म क्या है सर? ये सब जो चीजें मैं बता रहा हूं ना, ये सब आपको कहीं लिखी हुई बुक में नहीं मिलेगी इंटर की, ये सब जनरल नॉलेज है। डिन का मतलब क्या होता है? Director identification number. नीचे नोट में लिखो, अपने डायरेक्टर के नीचे लिखो, DIN is equal to director identification number. Sir इस संडे को हॉलिडे है कि नहीं? इस संडे को हॉलिडे है भाई। जब भी तू पूछेगा संडे का, मैं इस संडे का ही बता पाऊंगा, देखो ज्यादा लंबा नहीं बता पाऊंगा तुमको। मैं तुमको मैं तीन वादे करूंगा, पहले तीन वादे करूंगा और दूसरी तरफ तीन वादे करूंगा। एक तरफ का तीन वादा सच होगा, एक तरफ का तीन वादा झूठ होगा। तुम मेरे को बताना कौन सा सच कौन सा झूठ। पहला तीन, हम लोग क्लास में बहुत ज्यादा मेहनत करेंगे। रुक तो जाओ, तीनों लाइन से, या ये तीनों सही ये तीनों गलत। पहले इधर का तीन बोले, हम लोग क्लास में बहुत ज्यादा मेहनत करेंगे। दूसरा, मैं पूरी साम दाम दंड भेद लगा दूंगा आपको सेवेंटी प्लस दिलाने में law में। तीसरा, सच बोलना है ठीक है, तो तीसरा, आप लोगों का क्लास एकदम टाइम पे शुरू होगा, ठीक है, एकदम टाइम पे, मतलब dot eleven fifteen, unless the other teacher leaves late, your time class will start absolutely on time, because I believe discipline is the key to success. If you are not disciplined, you will never achieve anything. So we show discipline, we expect the same from you. तीन चीजें मैंने कही। दूसरी तरफ तीन चीजें। पहला, तुम्हारा संडे को क्लास कभी भी नहीं रहेगा। दूसरा, तुम्हारा रोज शाम को साढ़े पांच बजे क्लास खत्म हो जाएगा। तीसरा, तुम्हारा रोज मेरे law के टाइमिंग है एक सौ पैंतालीस, तो तुम्हारा रोज एक सौ पैंतालीस को क्लास जो है एकदम टाइम पे, because discipline is the key to success, तो एक सौ पैंतालीस को एकदम हम छुट्टी दे देंगे। सर इसमें से कोई तीन चीजें, जो पहली वाली या तो सच है या गलत है, और दूसरी वाली या तो सच है या गलत है। क्या लगता है? क्या लगता है? मतलब सर संडे को छुट्टी नहीं यार, ऐसा नहीं है, तुमको मैं झूठ नहीं बोलूंगा, ऐसा है क्या झूठ बोले है भाई, है। तुम लोगों को संडे को पढ़ना पड़ेगा बाद में, बहुत बाद में, पहले के एक डेढ़ महीने जो है आप लोगों को संडे को नहीं पढ़ना पड़ेगा। अब सर मैं आपको लास्ट कॉन्सेप्ट बता रहा था डिन का। सर डिन क्या होता है? जैसे हमारा आधार कार्ड होता है ना, आधार कार्ड मतलब क्या? आधार कार्ड है, इसका मतलब ये क्या होता है? जाके चावल ले सकते हैं फ्री में। भाई आधार कार्ड का मतलब तुम इंडिया में रहते हो, तुम्हारा इंडिया में रहने का क्या हो जाता है? आधार कार्ड हो जाता है। वैसे ही आप अगर कहीं डायरेक्टर बनना चाहते हो ना, तो आपके पास डिन होना जरूरी है। सर आपको पता है डिन का कॉन्सेप्ट पहले बहुत ज्यादा नहीं था, इन्होंने जब कंपनीज एक्ट लाया ना नया वाला, तब इन्होंने डिन को प्रमोट करना शुरू किया। क्या आपको पता है इंडिया में सबसे पहला डिन किसको मिला था? जब इन्होंने डिन का कॉन्सेप्ट लाया था तो out of respect, out of honour, इन्होंने सबसे पहला जो डिन नंबर था जीरो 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 वन, वो नंबर इन्होंने दिया था रतन टाटा जी को, और उसके बाद इन्होंने एक एक करके डिन देना शुरू किया। मतलब अगर आप मुकेश अंबानी का नंबर निकालोगे तीन लाख में तो भी कहीं आता है, तीन लाख साढ़े तीन लाख का उसका नंबर है डिन नंबर। पर सर डिन नंबर जो है ना, ये आपका ऑफिशियल नंबर है, एज अ डायरेक्टर आपके पास डिन नंबर होना जरूरी है। अब सर आप समझ गए डिन क्या होते हैं, क्या आप समझ गए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या होता है? एक एक इंसान को डायरेक्टर बोलते हैं, सबको मिला के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बोलते हैं। शॉर्टकट क्या डालूंगा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का? B O D. Sir आप क्या मेरे को अगले दो वर्ड के बीच में फर्क बता सकते हो? एक होते हैं आपके शेयर होल्डर्स, एक होते हैं आपके मेंबर्स। मैं बोल सकता हूं मैं रिलायंस का शेयर होल्डर भी हूं और मैं बोल सकता हूं मैं रिलायंस का मेंबर भी हूं। क्या लगता है आपको सर दोनों में फर्क क्या है, शेयर होल्डर और मेंबर? एक आंसर यह भी है कि सर कोई फर्क ही नहीं है, there is no difference. अब्बा जब्बा तुमको सुनाई देता ना मैं क्या बोलता? हाँ ऐसे ऐसे हैं? क्या है भाई तुम्हारा शेयर होल्डर और मेंबर में फर्क क्या होता है? तुम इतने समय से सुनते आ रहे हो, एक होता है शेयर होल्डर, एक होता है मेंबर, फर्क क्या होता है? सर आपने फाउंडेशन में डायरेक्ट एंट्री वाले घबराना नहीं, पर सुन लो, क्या आपने फाउंडेशन में company limited by shares, company limited by guarantee, company unlimited company का कॉन्सेप्ट सुना है? क्या आपने सुना है? Yes sir. Sir unlimited company में ना, अनलिमिटेड कंपनी में ना शेयर कैपिटल, ऐसा हो सकता है कि अनलिमिटेड कंपनी में शेयर कैपिटल नहीं है। सर अगर अनलिमिटेड कंपनी में शेयर कैपिटल नहीं है, मान लो मैंने, अजय ने, देवगन ने, मैं अजय देवगन, हम तीन अलग अलग लोग हैं सर, हम तीनों ने मिलकर के क्या बनाया, एक अनलिमिटेड कंपनी बनाया। जाऊं क्या? क्या हुआ?
रुक तो जा, एक से खत्म, थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा भगा देते हैं भाई, टाइम हो गया तुम्हारा, जाओ, नहीं तो फिर तुम और एक घंटे का मांग लोगे। हमको घंटे का नहीं मिलता, बताना मत किसी को। <laughs> क्या कहा मैंने? सर सुनो, तुमको क्या लगा बड़ा सीक्रेट लीक कर दिया मैंने? ये पूरा जान मुझ के बोला है मैंने, झूठ था ये, किसी को मत बताना। सुनो सर क्या कहा मैंने, प्लीज मेरी बात सुनना। सर एक बात बताओ, शेयर होल्डर्स जो है और मेंबर्स में फर्क क्या है? मैं बोल रहा था अनलिमिटेड कंपनी, अनलिमिटेड कंपनी में शेयर कैपिटल नहीं होता है। ऐसा हो सकता है कि अनलिमिटेड कंपनी में शेयर कैपिटल नहीं है। अगर सर मैंने, अजय ने और देवगन ने एक कंपनी बनाई जिसमें शेयर कैपिटल नहीं है, सर आप शेयर होल्डर कब बनते हो? जब आप पैसा देके शेयर्स खरीदते हो। पर उस कंपनी में तो शेयर कैपिटल ही नहीं है, तो मैं उस कंपनी का शेयर होल्डर नहीं बन सकता। पर सर कंपनी है, एमओए तो बनेगा। क्या बनेगा? एमओए मतलब डायरेक्ट एंट्री वाले, घबराना नहीं, पहला दस दिन हमारा फाउंडेशन का ही बेसिक चलेगा, सब बताऊंगा एमओए एओए क्या होता है, सह लो अभी थोड़ा सा। क्या कहा मैंने? पहले एमओए बनेगा। सर एमओए में सब्सक्राइबर्स होते हैं, सब्सक्राइबर्स मतलब जो एमओए को साइन करते हैं। सर वो जो सब्सक्राइबर्स होते हैं ना, सर वो जो सब्सक्राइबर्स होते हैं वो बाद में क्या बन जाते हैं? मेंबर्स। तो मैं एक unlimited company without share capital का मेंबर बन गया पर शेयर होल्डर नहीं बना। तो जनरली स्पीकिंग हर कंपनी में शेयर होल्डर ही मेंबर होता है, पर जिस कंपनी में शेयर कैपिटल ही नहीं है उस कंपनी में सिर्फ मेंबर होता है, शेयर होल्डर नहीं होता है। अरे समझे क्या? Yes sir. Sir हमारा एक बहुत इतना सुन के ना एक दिल से सवाल आया, क्या हम आपकी क्लास में तभी बैठे जब आपका फाउंडेशन का हमारा ढंग से पढ़ा हुआ हो? अगर फाउंडेशन का कुछ भी नहीं आता तो चलता क्या? The answer is yes, क्योंकि सर सिर्फ मेरे को नहीं, आई सी ए आई को भी पता है कि B C R was the way. मेरे को नहीं, आई सी ए आई को बरोबर उसने तुम्हारा कंपनी का incorporation, doctrine of constructive notice, doctrine of indoor management बराबर इन्होंने तुम्हारे सिलेबस में डाला और एग्जाम में पूछते भी है। तो आपको ये चिंता करने की जरूरत नहीं है, आपका पूरा फाउंडेशन का जो सिलेबस था ना वो आपका अगले छह से सात दिन का इंटर का सेशन बनने वाला है। अब सर मेरी बात सुनो, खत्म हो गई क्लास आपकी, सुन लो। कल की क्लास में, हेलो, कल की क्लास में पांच मिनट लूंगा, बैठे रहो। मैं आपको सबसे पहले बता दूं, official timing for law everywhere is one forty five. आज हमारा वन थर्टी तक रहेगा, पर ऑफिशियल टाइमिंग is one forty five. कुछ बातें सुन लो सर। सबसे पहली चीज तो कल की क्लास में हम लोग क्या करेंगे, मेरे पास ना एक बहुत प्यारा रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट जो है ये मंथली इंफॉर्मेशन बुलेटिन है। ये बताता है इंडिया में कितने कंपनीज एक्टिव हैं, कितने स्मॉल कंपनी, कितने वन पर्सन कंपनी, कितने फॉरेन कंपनी, कितने लिस्टेड, कितने अनलिस्टेड, बहुत सारी इंफॉर्मेशन बताता है। कल हम इस रिपोर्ट से शुरू करेंगे और इस रिपोर्ट के साथ साथ हम पढ़ना शुरू कर देंगे। जैसे इसमें लिखा है प्राइवेट कंपनीज इतने, तो हम प्राइवेट कंपनी का डेफिनेशन पढ़ना लिखना वो सब शुरू करके कल हम अपना प्रॉपर कंपनीज एक्ट शुरू करेंगे। दोस्तों आप लोगों ने कल नोट्स लाना है और वो नोट्स लाना है जो आप अपना फेयर नोट्स बनाने वाले हो आखिरी समय तक के लिए। जो बच्चे डेमो देखने आए थे, देखो मैं अपना काम कर लूंगा। तुम जब आज डेमो देखने आए हो, आप लोगों ने एक सवाल अपने आप से पूछना है, क्या तुम अपना काम करने के लिए रेडी हो? क्योंकि the classes for Companies Act and the whole classes are going to be super interesting and more importantly sir, मैं कल ये डेमो डेमो का नाच नहीं खेलने वाला। कल की क्लास में हम लोग एक्चुअल में वो कंटेंट पढ़ना शुरू करेंगे जो, क्योंकि मेरे लिए बॉस कोर्स टाइम पे शुरू करके कोर्स को टाइम पे खत्म करना और उसके साथ साथ जितना हम मैक्सिमम टाइम दे सके टेस्ट को, रिवीजन को, वो करना जरूरी है। अभी शुरू के सात से आठ दिन आप लोगों को कोई रिवीजन ऑडियो नहीं मिलेगा। अगले तीन दिन तक आपको कोई होमवर्क भी नहीं मिलेगा, because I know a lot of you are from different place and बाकी सब सब्जेक्ट्स भी आप सेटल कर रहे हो, धीरे धीरे सेटल हो जाओ। तीन दिन तक कोई होमवर्क नहीं मिलेगा, चौथे दिन से आपका होमवर्क भी शुरू हो जाएगा। सर क्या हम लोग क्लास में राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे? जी हाँ, हम लोग क्लास में भी राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे। And let me tell you, we will take your mock test and that mock test is also going to be checked, because आपने लिख लिया ना तो उसके बाद एक बार आपको अगर कोई बता दे कि भैया देख ये ये चीजें सुधारनी है, तुम डबल इंप्रूवमेंट कर सकते हो अपने अगले मॉक टेस्ट में। So that is what I am going to do. But as I told you, आपके law का डर खत्म करने की मैं हिम्मत रखता हूं, पर मेरे को तुम्हारा साथ लगेगा। अगर तुम ये सोचोगे मैं तो रिजिड रहूंगा, सर ही मेरे को पास करा के देंगे, नहीं राजा, फिर सर एग्जाम ओरिएंटेड देते हैं, ठीक है, बैच पर अपने को वो नहीं चाहिए। तुम लोगों ने पॉजिटिव रहना है कि सर हम फाउंडेशन में उखाड़ सकते हैं, सत्तर आ सकता है क्या? डेफिनेटली आ सकते हैं, there is no questions asked. और ये इंटर के हर सब्जेक्ट के लिए सच है, तुमको बस देना पड़ेगा अपना समय और अपना हार्डवर्क, ठीक है, समझे? बहुत सारे आगे डिस्कशंस होंगे तुम्हारे बीकॉम को लेके, बोथ ग्रुप को लेके, सारे डिस्कशंस होंगे, सारी चीजें आज नहीं सीख सकते, आज के लिए बस हम इतना ही रखेंगे। एक बार जोर से बोलोगे एकदम जैसे ऑनलाइन वालों को सुनाई देना चाहिए, कैसा लगा आज का क्लास तुमको? इतना लंबा नहीं, एक वर्ड में बोलते हैं, अच्छा बोलना, ठीक है, जोर से, ठीक है। कैसा लगा क्लास तुमको? हाँ, ये तुमने सिंक में बोला, ठीक है। जय सर आ रखे, मत छोड़ो मैं, अरे रुक जाओ रुक जाओ, बुलाओ जय सर को। चलो गाइस एक बार आप जय सर से मिलके जाइए, आप लोगों का डेमो जो होने वाला है उसके लिए। भूख लग गई, आदत डाल लो, क्योंकि भैया तुम प्रेस्टीज पॉइंट में नए आए हो, ये सारी चीजों की तुमको आदत पड़ जाएगी। ऑनलाइन वाले बच्चों, tomorrow the session will start sharp at eleven fifteen, subject to the previous class of course, and the session will go until one forty-five. So make sure that you keep your mind open. और आप लोगों को ऐसा भी लग रहा होगा ना कि इतने इतने घंटे कैसे पढ़ेंगे, आगे सर कितने इतने इतने घंटे कैसे पढ़ेंगे, आठ घंटे फाउंडेशन में तो आठ घंटे हमने टोटल टोटल पढ़ा होगा एक एक हफ्ते में, फिर कैसे होगा सर? ये सब तुम हम पे छोड़ दो। शुरू में सात दिन से आठ दिन आपको वो रिजिडिटी आएगी कि नहीं हो पा रहा है, नहीं हो पा रहा है, पर बाद में तुम लोगों को इस दर्द की आ, ये सेशंस की तुमको आदत हो जाएगी, ठीक है, समझे? हाँ तू कर ले, बात कर ले तू पहले। तुम दोनों हाथ पकड़े हुए हो क्या? एक सेकेंड, दो लड़के हैं, छोड़, मैं नहीं देख रहा, तुम संभालो भाई, क्या चल रहा है। दो एक जगह से आए हुए दो लोग को एडमिशन नहीं देना का, ऐसा करने का, दोनों को अलग अलग क्लास में करो। भाई तुम लोग को मैं बता दूं प्लीज, यहां पूरा कैमरा है, तुम सोचोगे उस कोने में जाके फर्स्ट ये बुक माई शो से टिकट करके नहीं आए हो तुम कि भाई जल्दी देखो कॉर्नर सीट। और बुक माई शो में भी जाते हो तो तुम ऐसा थिएटर ढूंढते हो जो खाली हो। मैं एक्सपीरियंस से नहीं, मैं नॉलेज से बता रहा हूं। Not everything is out of experience, some things are just out of knowledge. तो ऐसा थिएटर ढूंढो जहां पे खाली हो, मतलब कोई ऐसा जहां पे क्लास खाली हो, वहां पे कोई देखने वाला नहीं, वहां पे। तो यहां पर ऐसा सोचोगे सर उस कॉर्नर में जाके बैठ जाऊंगा, मेरे को यहां से सब दिखता, सब दिखता। बस तुम लोग से रिक्वेस्ट है हाथ ऊपर करके रखो, बेंच के नीचे का नहीं दिखता, प्लीज हाथ ऊपर करके रखो। Keep your hands where I can see them, ठीक है। चलो guys, once with huge round of applause, let's invite Jay Chawla sir, your faculty for advanced accounts. Sir का एक नारा है, बोलो एडवांस्ड अकाउंट्स की।
Thank you.
You welcome sir. पैसे दे देना,
अभी मैं कुछ तो सुन रहा था कि वो घंटे के हिसाब से समथिंग कुछ चल रहा था।
नहीं देता, गए वो भी गए अब। अच्छा एक सेकेंड सर, आज मैंने तुमको एग्जीक्यूटिव और नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का कॉन्सेप्ट पढ़ा है। ही नहीं नहीं sir, he is the B Smart is a company, he is the executive director of a company.
पहले क्लास में ही टेस्ट करेगा मेरे को।
And मैंने तुमको एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की सैलरी भी बताई थी, कितनी?
नहीं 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 नहीं, अंदर की बातें अभी अंदर की बातें दस क्लासेस तक मालूम पड़ जाएंगी।
अस्सी।
पहली क्लास में क्या है अभी बहुत ज्यादा बताया गया है, फिर उसके बाद एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की भी टाइप मालूम पड़ेंगे अभी तुम्हें, तो मैं किस टाइप में आता हूं भी मालूम पड़ेगा अभी तुम्हें।
Executive director unpaid. <laughs>
<laughs>
चलो बोलो sir.
So guys, um, good afternoon everyone. Good afternoon everyone. Good afternoon guys. ये साले थकेले लोग। All right, so myself C A Jay Chawla, faculty for advanced accounts. Sir कुछ नया बताओ, है ना?
नाम में ही एडवांस्ड है सर, हमारा advanced corporate and other law है हमारा सब्जेक्ट।
<laughs> सो I believe कि आपकी अभी तक की क्लासेस बहुत अच्छी जा रही होंगी। आप में से आ, मैं हम सुबह भी आए थे, पर आप में से कितने ऐसे बच्चे थे जो सुबह की क्लास में नहीं थे? Can you please raise your hands? जो सुबह की क्लास में नहीं थे, टैक्स की क्लास में नहीं थे। All right, okay. सो मेरा मानना है कि सभी बच्चे बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। जो बच्चे टैक्स में होंगे और law में कॉमन होंगे उन्होंने बहुत अच्छा एंजॉय किया होगा। जो उन्होंने law में थे वो बहुत अच्छा अच्छे से उन्होंने एंजॉय किया होगा। फर्स्ट डे है आपका। एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपसे कहना चाहूँगा कि अभी जल्दबाजी में मत रहना।
एक दो दिन या तीन चार दिन लग जाते हैं सेटल करने में, सेटलमेंट होने में। अभी बहुत सारे लोगों के हॉस्टल्स पेंडिंग होंगे या शिफ्टिंग अच्छे से नहीं हुई होगी, और ये सब चीज़ें हम सबको पता रहती हैं, तो इसीलिए हम शुरुआती दिनों में ज़्यादा प्रेशर नहीं डालते, मतलब होमवर्क्स वगैरह ज़्यादा होते नहीं हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ एक और कहना चाहूँगा कि हमारा जो एडवांस अकाउंट्स का लेक्चर है वो ढाई बजे होगा, ढाई से साढ़े पाँच बजे होगा। आप में से बहुत सारे लोगों ने एडमिशन्स ऑलरेडी ले लिए होंगे। जो बच्चों ने अभी तक एडमिशन्स नहीं लिए हैं या फिर अगर मान लीजिए वो डेमो पर्पस से आए हैं तो they are most welcome for that. ढाई बजे का लेक्चर यहीं पर होगा। The best benefit is कि यहां पर से आपको हिलना नहीं है अगर आप यहीं पर सारी क्लासेस लगाते हो। एंड ड्यूरिंग the counselling मैंने एक चीज बहुत से लोगों को बोली थी, अभी फिर से बोलना चाहूंगा, एडवांस्ड अकाउंट्स बदल चुका है सब्जेक्ट। पहले ओल्ड सिलेबस में जो ये सब्जेक्ट था और अब जो सब्जेक्ट है इसमें बहुत भारी बदलाव हैं। सर क्या बदलाव हैं? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के। पहले जहां अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सिर्फ दस बारह अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते थे, बीस पच्चीस मार्क के होते थे, अब वही चीज सेवेंटी मार्क्स अप्रॉक्स हो चुकी है। एंड it's a huge, मतलब उसके बिना, उसकी एक्सपर्टीज के बिना ये सब्जेक्ट में पास होना मुश्किल है। और एक्सपर्टीज मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यही चीज आपको काम आने वाली है आपके सीए फाइनल में। यहां पर आपका एडवांस अकाउंट्स में एएस आपका बेस बनाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट। अगर आपको एएस अच्छे से डिलीवर किया गया, अच्छे से प्रैक्टिस कर करवाई गई, तो आपका सीए फाइनल में एक बहुत स्ट्रांग बेस क्रिएट होगा और आप याद रखोगे कि हाँ कि इंटर लेवल पर हमने अच्छा से पढ़ा था या अच्छे से नहीं पढ़ा था, इसीलिए हमें अच्छा लग रहा है अब फाइनल में या फिर अच्छा नहीं लग रहा है। दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, अकाउंट्स में ओनली कंसेप्ट्स नहीं होते हैं। हम कितना भी कंसेप्ट्स में स्ट्रांग हो जाएं, जब तक क्लास के अंदर मल्टीपल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ना करवाई जाए तब तक अकाउंट्स में कॉन्फिडेंस नहीं आ सकता है। दो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, तीन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस से काम नहीं चलता है। और मैं हमेशा से यह मान के चलता हूं कि इंटर लेवल पर अगर बच्चों की प्रैक्टिस अच्छे से करवाई गई तभी तो वो फाइनल लेवल पर प्रैक्टिस के लिए अच्छे से कर पाएगा, प्रैक्टिस के लिए वो मजबूत हो पाएगा। तो अकाउंट्स में मेरा एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर यहां होने वाला है क्लास में, मैं खूब बहुत सारी क्लास में प्रैक्टिस करवाने वाला हूं। Yes, I will give the homework, homework तो necessary है ही सही, बट यहां पर हमारी क्लास में ऐसा नहीं होगा कि मैंने दो क्वेश्चंस आपको करवाए और मैंने आपको चार पांच क्वेश्चंस होमवर्क दिए, वो थोड़ा सा बर्डन ज्यादा हो जाएगा और ऐसे केस में कॉन्फिडेंस ऊपर नहीं जाएगा, कॉन्फिडेंस नीचे आएगा। तो यहां पर मेरा सिंपल सा रूल है, अगर मैं पांच या छह क्वेश्चंस करवाऊंगा तो आपको मैं दो होमवर्क दूंगा ताकि एटलीस्ट वो दो होमवर्क को आप टाइम दे सको। शुरुआत में स्टार्टिंग के दस पंद्रह दिन आपको समय लगेगा, उस लेवल तक आने के लिए। सो, हम बहुत सारी प्रैक्टिस करने वाले हैं, बहुत सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की एक्सटेंसिव नॉलेज लेने वाले हैं। एंड बिलीव मी, आपको जितना भरोसा बाकी सब्जेक्ट्स में है उतना ही आपको मजा और भरोसा आपको एडवांस अकाउंट्स में भी आने वाला है। So I invite you all, जो भी बच्चे अभी भी डेमो में है तो कोई दिक्कत नहीं है, डेमो पर्पज से आप आए हो, दो तीन दिन के लिए यहां पर हो। सो I invite everyone कि ढाई बजे आप जरूर मुझे मिलिएगा एंड साढ़े पांच बजे के बाद भी मैं यहीं रहूंगा क्योंकि लास्ट लेक्चर है। साढ़े पांच बजे के बाद अगर किसी को कुछ भी मुझसे बात करनी है regarding the subject, regarding the teaching, और सिर्फ आज नहीं बोल रहा हूं, हमेशा ऐसा होने वाला है, हमारा जब भी लेक्चर चलेगा साढ़े पांच बजे के बाद जय चावला आपको यहीं मिलेगा आपके पर्सनल डाउट्स के लिए, ये भी चीज होने वाली है। सो, बस यहीं पर मैं कहना चाहूंगा, thank you so much for listening to me.
Guys I want to add one thing, ठीक है, जो लोग सुन रहे हैं पहले सुन लो, एक लाइन बस मेरे को बोलना है that as an as an academy, as a V Smart faculty, हम सब फैकल्टीज के बारे में एक कॉमन स्टेटमेंट आपको बताऊंगा that we are genuinely like Ayurvedic medicines. We take time to show our effect, but once we start showing our effect, it works like a charm without any side effect. हम वो एलोपैथी मेडिसिन नहीं है जो शुरू में मजा, शुरू में तबीयत ठीक, बाद में झटका। We are genuinely like Ayurvedic medicine because we believe that good good things take time. We could have always made sure कि जो हमारे फर्स्ट लेक्चर हैं वो हम तुमको अननेसेसरी से ज्यादा इंटरेस्टिंग बना के, बहुत ज्यादा हाइप करके हम आपको यहाँ पे एंगेज करके एडमिशंस ले सकते हैं। बट हमको पता है जो हमारी स्टाइल है वो फर्स्ट लेक्चर से लास्ट लेक्चर तक आपको इंटैक्ट दिखेगी। And that is why I am sure आप यहाँ आके बैठे हो तो आप किसी के फीडबैक पे आके बैठे हो, किसी टीचर, किसी स्टूडेंट ने अपने तहे दिल से कहा, स्टूडेंट्स को जस्टिफाई नहीं करो ना, दरवाजे के बाहर खड़े हो जाते हैं, खबरदार तू घुसा है यहाँ पे, अरे भाई मैं तो तेरे को जानता भी नहीं, हाँ फिर भी खबरदार घुसा है तू यहाँ पे, वो तुमको घुसने नहीं देंगे। पर अगर किसी ने फीडबैक दिया है, so they know that this journey we are here for you till the end, till this road ends. And as I said, हमने काउंसलिंग में बहुत बोला है, कल तक हमने बहुत काउंसलिंग करी, आज से हम सिर्फ teaching करेंगे। तुम यहाँ पे फोकस करेंगे, तुम लोगों को नीचे वाले ऑफिस में ये नहीं भाई ले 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 ले, नहीं, तुम लोग अपना decision low.
Correct,
But at the same time sir कह रहे हैं डेमो देखो, पर मैं आपसे ये कह रहा हूं जो डिसीजन हो गया है law के लिए स्पेसिफिकली, सर कल से मैं कोर्स शुरू करूंगा, because I have to make sure that we are absolutely on time for each and every chapters. दो दिन बाद आपको क्लास में शेड्यूल मिलेगा, आपको बकायदा बताया जाएगा इस दिन से इस दिन ये ये सेक्शन से ये सेक्शन होगा। And once you go with that discipline, you will also enjoy कि हाँ मेरे को पूरा रास्ता साफ दिख रहा है, मेरे को पता है मेरे को कहां जाना है। So that thing will happen. So you have to think it through, what's the demos, but whatever it is specifically for law, decide soon, because books books मिलेंगे तो अपन पढ़ना शुरू करेंगे। मैं क्वेश्चन कब कब लिखवाऊं जब तुम्हारे हाथ में बुक्स ही नहीं होंगे? तो I want you all to have the books so that we can start the writing practice. ठीक है, कुछ और बोलना है सर?
that's it, बस
चलो बच्चों भूखे हो तुम लोग, खा लो, ठीक है। चलो guys, settle down, all the best, have a great day today here at Pune.
चलो, thank you so much,
Thank you guys, bye बोलो बच्चों, bye bye guys, have a good day.
bye bye.
नोट्स।
नहीं, हमने बोला इतना है।